Hello students, myself Yogendra Bagadia, team botany CLC. स्वागत है आपका एक यूनिक कॉन्सेप्ट बायो डीटीएस के अंदर। बच्चों, अपना जो पेपर था प्लांट एम्ब्रियोलॉजी का, उसके अंदर जो क्वेश्चन थे वो 111 से लेकर के 180 तक जो क्वेश्चन थे वो अपन यहाँ पे वन बाय वन करके जो है यहाँ पे सॉल्व करेंगे। उम्मीद है आपका अच्छा पेपर हुआ होगा और आपने मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वो राइट किए होंगे। तो बच्चों अपन स्टार्ट करते हैं वन बाय वन करके हर एक क्वेश्चन के जो जो ऑप्शंस है उनसे रिलेटेड और जो आंसर है अपने और कौन सा आंसर सही हो रहा है उससे रिलेटेड। सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये है कि जो बायो डीटीएस जो कॉन्सेप्ट है वो सारा का सारा जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड है। इसमें जितने भी क्वेश्चंस है बच्चों वो सारे के सारे एनसीईआरटी बेस्ड हैं और एग्जाम ओरिएंटेड हैं या NEET एग्जाम ओरिएंटेड है। तो बच्चों अपन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 111 से। यहां पे मैं क्वेश्चन देख रहा हूं, which of the following is not part of vegetative propagules. बच्चों ध्यान देना, यहां पे है निम्न में से कायिक प्रवर्धन का भाग नहीं है। ठीक है, अपने सामने चार ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है राइजोम, सेकंड ऑप्शन है ट्यूबर, थर्ड ऑप्शन है बल्बिल और फोर्थ ऑप्शन है एंथ्रोजोइड। बच्चों यहां पे आप ध्यान देना कि जो वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स है, अगर अपन यहां पे देखें वेजिटेटिव प्रोपागेशन, क्लियर है बच्चों, वेजिटेटिव प्रोपागेशन। तो वेजिटेटिव प्रोपागेशन it means जो सीड है उसके अलावा अगर कोई भी पार्ट है, जैसे रूट हो गया, स्टेम हो गया या लीफ हो गया, वो अगर एक न्यू प्लांट का क्या कर रहा है, फॉर्मेशन कर रहे हैं, तो उस प्रोसेस को अपन क्या बोलते हैं, वेजिटेटिव प्रोपागेशन। और उस पार्ट को अपन क्या बोलते हैं, वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स बोलते हैं। तो यहां पे अगर अपन देखें तो जो राइजोम है वो राइजोम नो डाउट यहां पे किसका पार्ट रहेगा, अंडरग्राउंड स्टेम का। क्लियर है? ट्यूबर भी किसका पार्ट है, अंडरग्राउंड, किसका पार्ट रहेगा, अंडरग्राउंड स्टेम का पार्ट है। क्लियर है? राइजोम के अंदर एग्जांपल आप जानते हो, एक तो जिंजर आता है और एक टर्मरिक आता है अंडरग्राउंड स्टेम पे। ट्यूबर जो है उसके अंदर भी आपके क्या आता है, पोटैटो आता है। और बल्बिल, बल्बिल के अंदर जो सबसे Best एग्जांपल है that is the अगेव। अगेव एक प्लांट है जिसको अपन सेंचुरी प्लांट्स बोलते हैं। इनके अंदर कुछ ऐसा होता है कि भाई इस तरीके से जो है वो आपके स्टेम पार्ट है और ये जैसे लीफ वाला पार्ट है, लीफ वाला पार्ट है। तो यहाँ पे जो स्ट्रक्चर है इस तरीके से, इस स्ट्रक्चर को या इस बर्ड को अपन क्या बोलते हैं? एक्साइल बर्ड बोलते हैं। तो ये जो एक्साइल बर्ड होती है, ध्यान देना बच्चों, ये जो एक्साइल बर्ड होती है इसी से जो है वो एक न्यू प्लांट का क्या हो जाता है, फॉर्मेशन हो जाता है। तो ये तीनों ही जो स्टेटमेंट है, it means rhizome no doubt vegetative propagation का पार्ट है, सेकंड है tuber no doubt vegetative propagation का पार्ट है, bulbil no doubt vegetative propagation का पार्ट है, बट एंथ्रोजोइड जो है वो आपके किसका पार्ट है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का पार्ट है। किसका पार्ट है बच्चों? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का पार्ट है। इसलिए अपना जो आंसर है वो आंसर कौन सा राइट हो जाएगा, किसके <clears throat> रेफरेंस में? Not part of vegetative propagules. तो फोर्थ ऑप्शन अपना क्या हो जाएगा, नेक्स्ट हो जाएगा। ठीक है, आंसर अपना क्या आएगा, फोर्थ ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट अपन देखते हैं यहाँ पे, one second, next, identify A to D in given diagram showing asexual reproductive structure. ये जो आप देख रहे हो ये आपको एनसीईआरटी के अंदर मिलेगा पेज नंबर 8 पे। एनसीईआरटी का डायग्राम है और बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पे आप देख रहे हो कि कुछ स्ट्रक्चर्स आपको दे रखा है, डायग्राम फॉर्म के अंदर दे रखा है। यहां पे आप देखना ये जो स्ट्रक्चर है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, अगर अपन कहें तो क्लेमाइडोमोनास किसके अंदर देखने को मिलेगा, क्लेमाइडोमोनास। ध्यान देना बच्चों, क्लेमाइडोमोनास के अंदर ये स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है। और अब क्योंकि यहां पे फ्लेजिला स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, क्या प्रेजेंट है, फ्लेजिला स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। ये कौन सी स्ट्रक्चर हो गई, फ्लेजिला स्ट्रक्चर हो गई। अब फ्लेजिला स्ट्रक्चर है इसलिए इसको अपन क्या बोलते हैं, जू। क्लियर है। और ये जो है जब वापस से जर्मिनेट होंगे तो एक न्यू बॉडी का क्या करेंगे, फॉर्मेशन कर देंगे। तो यहां पे ये जो फर्स्ट डायग्राम है ये किसको इंडिकेट करेगा, जू स्पोर को। किसको रिप्रेजेंट करेगा, स्पोर को। देखो यहां पे अगर अपन बेसिकली देखें स्पोर और गेमीट के अंदर क्या डिफरेंस रहेगा, तो स्पोर के अंदर वो कैपेसिटी होता है जिससे वो एक न्यू ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन कर सकता है, बट गेमीट के अंदर गेमीट का फ्यूजन होना कंपलसरी है, अदरवाइज वो डायरेक्ट जो है वो न्यू ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन नहीं कर पाएगा। तो यहां पे फर्स्ट स्ट्रक्चर किसको रिप्रेजेंट करेगा, जू स्पोर को। सेकंड आप आइएगा, ये स्ट्रक्चर है कोनिडिया का। किसका स्ट्रक्चर रहेगा, कोनिडिया का। और यहां पे ये जो स्ट्रक्चर है इनको अपन क्या बोलते हैं, कोनिडिया स्ट्रक्चर। क्या बोलेंगे? कोनिडिया स्ट्रक्चर बोलेंगे। अब ये जो कोनिडिया स्ट्रक्चर ये किसके अंदर देखने को मिलता है? पेनिसिलियम, पेनिसिलियम के अंदर जो है वो देखने को मिलेगा। क्लियर है यहाँ पे? और ये अनफेवरेबल कंडीशन के अंदर बनेगा। अब होगा क्या, इसको अपन थोड़ा सा देखते हैं यहाँ पे कि जब अनफेवरेबल कंडीशन आएगी तो रेस्ट ऑफ जो बॉडी है वो तो डिजनरेट हो जाएगा, बट जो कोनिडिया है वो आपके प्रोटेक्टेड रहेगा क्योंकि इसके चारों तरफ एक हार्ड कोट प्रोटेक्टिंग लेयर का फॉर्मेशन हो रहा है। अब जब फेवरेबल कंडीशन आएगी तो इसी से जो है वो आपके न्यू ऑर्गेनिज्म का क्या हो जाएगा, फॉर्मेशन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो सेकंड डायग्राम है वो किससे रिलेटेड है, कोनिडिया से रिलेटेड है। थर्ड जो डायग्राम है नो डाउट किसका डायग्राम रहेगा, हाइड्रा का। किसका रहेगा? हाइड्रा का रहेगा। और हाइड्रा के अंदर जो आप ये एक्स्ट्रा ग्रोथ स्ट्रक्चर देख रहे हो यहाँ पे, इसी को अपन क्या बोलते हैं, बड। क्या बोलेंगे? बड बोलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे थर्ड जो डायग्राम है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, बड को रिप्रेजेंट कर रहा है। और फोर्थ जो डायग्राम है वो जेम्यूल्स का है और स्पॉन्ज के अंदर जो है वो आपके देखने को मिलता है। यहां पे मैं इसको लेबलिंग कर देता हूं, आउटर मेम्ब्रेन रहेगा ये, आउटर मेम्ब्रेन, ये रहेगा इनर मेम्ब्रेन रहेगा। क्लियर है? इनको बोलते हैं स्पिक्यूल्स, इनको बोलते हैं आर्कियोसाइट्स, और ये रहेगा माइक्रोपाइल। क्या रहेगा? माइक्रोपाइल रहेगा। तो ये भी जो है वो अनफेवरेबल कंडीशन के अंदर बनता है, और जब फेवरेबल कंडीशन आता है तो यहीं से जो है वो आर्कियोसाइट्स जो है वो आपकी क्या हो जाती है, रिलीज हो जाती है। तो जो डी है वो डी किसको डिनोट करेगा, जेम्यूल्स को। तो अपना आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। औरों के बारे में भी देख लेते हैं एक बार। जू गैमीट नहीं, जू गैमीट नहीं होगा, ये जू स्पोर स्ट्रक्चर है, बी राइट है, बट डी जो है वो आपके गैमीट है, बट जू गैमीट नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन जो जू स्पोर है राइट बात है। कोनिडियोस्पोरेंजियम, ठीक है, स्पोरेंजियम का मीनिंग क्या होता है कि इसमें more than one cells, but यहाँ पे जो है वो बिल्कुल एक लाइन में क्या है आपके अरेंज है, और इस स्ट्रक्चर को अपन क्या बोल रहे हैं, कोनिडिया बोल रहे हैं। और यहाँ पे ए प्लेनोस्पोर अगर अपन देखें तो ए प्लेनोस्पोर का मीनिंग क्या होता है, एब्सेंस ऑफ फ्लेजिला, बट यहाँ पे अपने को क्या दिखाई दे रहा है, फ्लेजिला स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। तो अपना जो आंसर है वो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड आंसर आ जाएगा। ओके क्लियर है। नेक्स्ट, हाँ बच्चों 113 नंबर क्वेश्चन, स्टेटमेंट पढ़ते हैं अपन। The plant was introduce in India.
Because its beautiful flower and shape of leaves. Second statement क्या है? It is propagate vegetatively over water body in short period of time. Third one is difficult to get rid of them. अगर यहाँ पे अगर अपन देखें तो ये स्टेटमेंट जो है वो एनसीईआरटी से रिलेटेड है, सारे के सारे स्टेटमेंट जो है, और अपन जानते हैं ये स्टेटमेंट किससे रिलेटेड है, वाटर हाइसिंथ। यहाँ पे जो वाटर हाइसिंथ है उस वाटर हाइसिंथ के बारे में बोला जाता है, इसको अपन बोलते हैं terror of Bengal, terror of Bengal बोलते हैं। यहां पे अगर अपन देखें, अब इसको टेरर ऑफ बंगाल क्यों बोलते हैं, अपने को ये थोड़ा सा देखना पड़ेगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यहां पे इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो इस तरीके से स्ट्रक्चर जो है वो आपके इस तरीके से स्ट्रक्चर जो है वो आपके दिखाई देता है इसके अंदर, और ये वाटर बॉडी हो गया इसके अंदर। तो यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है इसको अपन बोलते हैं ऑफसेट, ठीक है, स्टेम जो पार्ट है। अब यहीं से जो है वो आपके नेक्स्ट क्या होगा, प्लांट का क्या हो जाएगा, फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ये शॉर्ट टाइम ड्यूरेशन के अंदर जो है वो ज्यादा से ज्यादा क्या होता है, स्प्रेड हो जाता है। और ये बेसिकली जो होता है स्टैंडिंग वाटर, स्टैंडिंग वाटर या ठहरे हुए जो जल होता है वहां पे जो है वो इसका ग्रोथ देखने को मिलता है। और इसको सबसे पहले बंगाल के अंदर लाया गया था, और इसने क्या किया कि पूरा का पूरा जो एरिया है वो काफी कम समय के अंदर वेजिटेटिव प्रोपागेशन के थ्रू क्या कर लिया, ऑक्यूपाई कर लिया, सारा का सारा घेर लिया। तो हुआ क्या कि जो वाटर के अंदर जो एनिमल्स प्रेजेंट थे या अदर जो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट थे, तो उनको न तो सनलाइट मिला सफिशिएंट, न ऑक्सीजन मिला, तो उनकी फिर धीरे धीरे क्या होने लग गई, डेथ होने लग गई। और सेकंड थिंग, इसका कोई नेचुरल प्रीडिएटर भी नहीं था, तो इस रीजन से इसको क्या बोला जाता है, टेरर ऑफ बंगाल। तो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट जो है वो तीनों स्टेटमेंट किसको जाएंगे, वाटर हाइसिंथ को। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड नंबर जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Next, internal fertilization occurs in, आंतरिक निषेचन पाया जाता है। देखो ये भी एनसीईआरटी के स्टेटमेंट्स हैं कि जो फंगी है उस फंगी के अंदर इंटरनल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है, क्लियर है। रेप्टाइल्स, मैमल्स, इनके अंदर भी जो है वो आपके क्या देखने को मिलता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है। और जो ब्रायोफाइट्स है, टेरिडोफाइट्स है, जिम्नोस्पर्म्स है, एंजियोस्पर्म्स है, इनके अंदर भी आपके क्या देखने को मिलता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन जो है वो देखने को मिलता है। तो अपना जो आंसर है वो आंसर क्या हो जाएगा, मोर देन वन ऑप्शन, मतलब ये सारे के सारे जो रहेंगे, फंगी भी रहेगा, रेप्टाइल्स भी रहेगा, मैमल्स भी रहेगा, ब्रायोफाइट्स भी रहेगा, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म्स भी रहेगा। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ नंबर। क्लियर है? Next, which of the following is not true about external fertilization? Not true about external fertilization. NCERT का स्टेटमेंट है और ये जो स्टेटमेंट है ये 14 नंबर पेज से जो है वो आपके लिया गया है, ठीक है। External fertilization can seen bony fish and frog. Yes, bony fish और फ्रॉग के अंदर जो है वो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन जो है वो देखने को मिलता है। Second, organism showing external fertilization exhibit great synchrony between sex. ये भी सही बात है। इसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के अंदर क्या होते हैं, जो गेमीट्स होते हैं वो गेमीट्स वाटर में रिलीज किए जाते हैं। वाटर के अंदर क्या किया जाएगा, रिलीज किया जाएगा सेम टाइम पे। तो उनकी जो मेच्योरिटी है वो सेम टाइम पे होना कंपलसरी है, तभी उनके अंदर क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। तो ये स्टेटमेंट भी राइट रहेगा, ठीक है। ये स्टेटमेंट भी आपकी क्या है, राइट है। अगर यहाँ पे थर्ड नंबर स्टेटमेंट देखिए, the offspring are extremely vulnerable to predators threatening. तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट भी क्या है, राइट है। क्यों? क्योंकि जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है तो जैसे ही उसके अंदर आगे की जो है वो प्रोजेनी या आगे का प्रोसेसिंग होता है तो उसके चारों तरफ जो है वो प्रीडिएटर्स होते हैं, और ये प्रीडिएटर्स क्या करते हैं, उसको खाने की कोशिश करते हैं। तो उसका जो नंबर है वो आपके इतना सेफ साइड नहीं रहेगा, मतलब यहाँ पे जो <clears throat> शिकारी है उनका चारों तरफ से क्या रहेगा, खतरा रहेगा। तो ये ऑप्शन भी सही है। बट एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के रिगार्डिंग में और not true के रिगार्डिंग में जो ये वाला स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। क्यों? मेजॉरिटी ऑफ एल्गी के अंदर क्या देखने को मिलता है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है। तो अपना स्टेटमेंट जो फोर्थ है वो not true about external fertilization के रिगार्डिंग में क्या होगा, करेक्ट रहेगा। क्लियर है? Next, which of the following statement is incorrect? Non primates show oestrus cycle, पहला point. Primates show menstruation cycle, third point. Strobilus kunthiana give flowers once in 12 years. Fourth one is bamboo species give flower many time in their life. देखो इनकरेक्ट पूछा है। अगर मैं यहाँ पे वन बाय वन करके एक एक को यहाँ पे देखता हूं तो नॉन प्राइमेट्स जो हैं, नॉन प्राइमेट्स जो हैं वो बच्चों क्या होते हैं? सीजनल ब्रीडर होते हैं। क्लियर है? और जैसे फॉर एग्जांपल डॉग हो गया, कैट हो गया, रेट हो गया, ठीक है, तो ये सारे के सारे कैसे हैं? सीजनल ब्रीडर है। और उनके अंदर क्या पाया जाता है? बायोलॉजिकल चेंजेस पाया जाता है। और वो बायोलॉजिकल चेंजेस कौन सा है? Oestrus cycle. क्लियर है? प्राइमेट्स के अंदर अगर अपन देखें, प्राइमेट्स की अगर अपन बात करें तो इनको अपन बोलते हैं कॉन्टिन्यूअस ब्रीडर। क्या बोलेंगे? कॉन्टिन्यूअस ब्रीडर बोलेंगे। और इनके अंदर क्या आते हैं? मंकीज, ह्यूमंस, ठीक है। तो ये कॉन्टिन्यूअस ब्रीडर है। तो इनके अंदर कौन सा पाया जाता है बायोलॉजिकल चेंजेस साइकिल फॉर्म में? Menstruation cycle. Third, Strobilurus kunthiana give flower once in 12 year. देखो ये एनसीईआरटी का बहुत ही अच्छा स्टेटमेंट है कि यहाँ पे जो जिसको अपन बोलते हैं नीला कुरेंजी लोकल लैंग्वेज में वहां पे, और ये बेसिकली साउथ एरिया में जैसे केरला है, तमिलनाडु है, वहां के हिली एरिया में क्या होता है, ये प्रेजेंट होता है। और एनसीईआरटी के डाटा की बात करें तो एनसीईआरटी ने क्लियरली दे रखा है कि ये सितंबर अक्टूबर 2006 के अंदर इसने फ्लावर दिए थे और हर 12 साल में अगर अपन काउंट करें तो 2018 के अंदर ये फ्लावरिंग कर चुका है या फ्लावर दे चुका है, और अब 2030 के अंदर जो है क्या करेगा, फ्लावरिंग देखा। तो अगर आपको इसकी डाइवर्सिटी देखनी है तो आपको 2030 के अंदर जो है वहां पे जाना पड़ेगा और पूरा हिली एरिया जो है वो आपके क्या हो जाएगा, ब्लू कलर का देखने को मिलेगा। तो जाना मत भूलना 2030 के अंदर अगर इसकी आपकी डाइवर्सिटी देखना है। फोर्थ नंबर जो है, bamboo species give flower many time in their, ये स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। क्यों रॉन्ग हो जाएगा? क्योंकि जो बैम्बू स्पीसीज है वो आपके अपने लाइफ में केवल एक बार ही क्या करता है, फ्लावरिंग देता है 50 से 100 साल के अंदर, ठीक है, एक बार ही फ्लावरिंग देगा। इसीलिए ये जो स्ट्रोबिलियस कुंथियाना है और जो बैम्बू स्पीसीज है इनको अपन क्या बोलते हैं, मोनोकार्पिक प्लांट। क्या बोलेंगे बच्चों? मोनोकार्पिक प्लांट बोलेंगे, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो इस इनकरेक्ट के रेस्पेक्ट में फोर्थ नंबर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Next, which of the following plant do not show clear cut vegetative reproductive senescence phase. देखो ध्यान देना यहाँ पे हर एक स्टेटमेंट को, हर एक स्टेटमेंट में आपको बोल रहा हूं वापस से, एनसीईआरटी बेस्ड है पूरा का पूरा, ठीक है। इसमें आपको अच्छे से क्लियर कॉन्सेप्ट करना है, ठीक है। तो यहां पे आप देखिएगा क्लियर कट। अगर मैं बात करूं यहाँ पे पेरिनियल प्लांट की, एनुअल प्लांट की और बाइनियल प्लांट्स की बात करता हूं मैं यहाँ पे, तो आप ध्यान दें जो एनुअल प्लांट्स हैं नो डाउट आंसर तो अपन देखेंगे, बट अपने को सबसे पहले इसके जो कॉन्सेप्ट है, जो भी इसका लॉजिक है, वो अच्छे से अपने को क्या करना है, समझना है यहाँ पे। तो एनुअल प्लांट्स है, तो एनुअल प्लांट जैसे अपन बात करें, वीट की बात करें, जैसे वीट की बात करते हैं, राइस की बात करते हैं, तो उनके अंदर तो एनुअल प्लांट सही है और उनका लाइफ साइकिल जो है वो आपके एनुअली तो अपन वैसे बोलते हैं, बट फोर फाइव मंथ के अंदर कंप्लीट हो जाता है। तो इसमें अपन ईजिली जो है उसके अंदर वेजिटेटिव उसका फेज देख सकते हैं, उसका रिप्रोडक्टिव फेज भी देख सकते हैं और उसका सेनेसेंस फेज भी देख सकते हैं। वेजिटेटिव का मीनिंग क्या होगा, जिसके अंदर अभी तक फ्लावर नहीं आया है, उसके अंदर रूट है, स्टेम है, लीफ है, उसके अंदर क्या हो रही है, ग्रोथ हो रही है, ठीक है। रिप्रोडक्टिव फेज की अगर अपन बात करें बच्चों, तो यहाँ पे ये है कि उसके अंदर फ्लावरिंग आ चुका है और वो गेमिट प्रोडक्शन क्या करने लगा है, ठीक है, गेमिट जो है वो डेवलप करने लगा है। और सेनेसेंस मतलब उसकी जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज है वो धीरे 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 क्या हो जाएगी, स्लो होती जाएगी और एंड में क्या हो जाएगा, वो डेड फेज के अंदर या डेथ फेज के अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एनुअल प्लांट के अंदर अपन क्लियरली देख सकते हैं। बाइनियल प्लांट्स के अंदर भी जो है वो अपन क्लियरली यहाँ पे मेजरमेंट कर सकते हैं। जैसे मैं बात करता हूँ यहाँ पे रेडिश की या कैरेट की, तो अपन जानते हैं एक साल के अंदर तो उसके अंदर वेजिटेटिव फेज आती है और दूसरे साल के अंदर जो है वो आपकी क्या आती है, रिप्रोडक्टिव फेज आती है और वो फ्लावरिंग करता है और सीड और फ्रूट का क्या करता है, फॉर्मेशन करता है। एनुअल हो सकता है बट इसके साथ में पेरिनियल नहीं होगा। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है पेरिनियल प्लांट, जैसे बैम्बू है, ठीक है, या फिर जैसे कोई भी पेरिनियल प्लांट्स है आपके फाइकस है, तो उनके अंदर आपके क्या होता है, आप क्लियरली जो है वो आप उसका वेजिटेटिव, रिप्रोडक्टिव और सेनेसेंस फेज जो है वो आपके क्लियरली ऑब्जर्व नहीं कर सकते। तो इसके रेस्पेक्ट में जो आंसर है फर्स्ट अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। क्लियर है। Next question, which one is incorrect statement. निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? Development of embryo from zygote is embryogenesis, सही बात है। Zygote undergo cell division and cell differentiation, ये भी सही बात है कि जब जाइगोट है तो जाइगोट के अंदर कॉन्टिन्यूसली क्या होता है, डिवीजन होता है, और डिवीजन होकर के क्या होता है कि जो सेल्स कंटिन्यूसली डिवाइड हो रही है वो तो आपके डिवाइड होता रहेगा, बट कुछ सेल्स जो होती है वो एक स्पेसिफाइड स्ट्रक्चर के अंदर क्या हो जाती है, कन्वर्ट हो जाती है, तो वो डिफरेंशिएशन प्रोसेस के थ्रू होगा। The chance of survival of young ones is higher in viviparous organism, ये भी सही बात है, हायर होता है क्योंकि विविपेरस जो आपके विविपेरस ऑर्गेनिज्म वो हैं जो चाइल्ड लेंगे, ठीक है, जो बच्चे दे रहे हैं, है ना, क्या दे रहे हैं, बच्चे दे रहे हैं, तो उनकी पेरेंटल केयर भी क्या होती है आपके, ज्यादा होती है, ठीक है, तो उनके चांसेस क्या है सर्वाइवल के ज्यादा हैं। Fourth statement, the reproduction of organism can not affected by their habitat and internal physiology. बहुत ही अच्छा स्टेटमेंट है बच्चों।
कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है उसका रिप्रोडक्शन जो मोड है वो reproduction mode no doubt habitat से अफेक्टेड होता है। अब हैबिटेट का मीनिंग क्या हुआ कि वो कौन से क्लाइमेटिक कंडीशन में, उसको फूड जो है रिसोर्सेज क्या अवेलेबल है, तो ये सारी चीजें जो होती है वो अफेक्ट करती है रिप्रोडक्शन को। और फिजियोलॉजी की अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो जिसे हॉर्मोन्स है, है ना, तो हॉर्मोन्स क्या होते हैं आपके रेस्पॉन्सिबल होते हैं कि उसमें किस टाइप का जो है वो रिप्रोडक्शन किस तरीके से अर्ली हो रहा है, डिले हो रहा है, या किस तरीके का जो है वो आपके रिप्रोडक्शन है। तो इसके रिगार्डिंग में जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा, फोर्थ नंबर राइट हो जाएगा। मतलब ये अफेक्टेड करता है, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या हुआ, इसका जो फोर्थ स्टेटमेंट है वो आपके राइट है, किसके रिस्पेक्ट में, इनकरेक्ट स्टेटमेंट के रिस्पेक्ट में। Next, which of the following pair is related to dioecious plant. देखो यहां पे मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं, डायोशियस प्लांट का मीनिंग क्या होता है। डायोशियस प्लांट का एक्चुअली मीनिंग होता है यूनिसेक्सुअल। क्या मीनिंग होगा, यूनिसेक्सुअल। एक सेकेंड वापस से लिख रहा हूं, डायोशियस का जो मीनिंग है वो क्या रहेगा, यूनिसेक्सुअल। ठीक है, मतलब यहां पे मेल और फीमेल स्ट्रक्चर जो है वो सेपरेटली क्या है, प्रेजेंट है। तो अब इसके रिस्पेक्ट में अगर अपन देखें तो जो पपाया है नो डाउट आपके जो है डायोशियस है, बट कोकोनट जो है वो आपके क्या रहेगा, मोनोशियस रहेगा। कुकुरबिट्स मोनोशियस है, पपाया डायोशियस है, बट जो पपाया और जो डेट पाम है, ठीक है, वो आपके क्या होते हैं, डायोशियस होते हैं। मतलब इनके अंदर मेल और फीमेल जो फ्लावर स्ट्रक्चर होता है वो डिफरेंट प्लांट पे क्या होती है, प्रेजेंट होती है। याद रखना इस चीज को। और डेट पाम और कोकोनट ये नहीं होगा, तो अपना ऑप्शन जो है वो कौन सा राइट हो जाएगा, थर्ड नंबर ऑप्शन जो है वो अपना राइट हो जाएगा। ठीक है, next, water is essential for fertilization in which of the following. निम्न निषेचन के लिए जल निम्न में से किसमें अनिवार्य है? तो अपन जानते हैं कि जो लाइफ है, लाइफ का ओरिजिन वाटर के अंदर ही हुआ है। देखो हर एक चीज का कॉन्सेप्ट है, जो इस नेचर ने बनाया है वो बिल्कुल लॉजिकली बनाया है। तो यहाँ पे जो प्लांट्स हैं, क्योंकि प्लांट्स से रिलेटेड बात हो रही है यहाँ पे, प्लांट्स है तो प्लांट्स के अंदर एल्गी आते हैं, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म्स आते हैं। तो आप याद रखें कि जो एल्गी है, एल्गी, ब्रायोफाइट्स, ठीक है, एंड टेरिडोफाइट्स, ये वो प्लांट हैं जो अभी भी फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर पे डिपेंडेड हैं। बट अगर अपन जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म्स की बात करें तो जिम्नोस्पर्म में एयर पोलिनेशन स्टार्ट हो चुका है और एंजियोस्पर्म के अंदर एयर के थ्रू भी हो रहा है, वाटर के थ्रू हो रहा है और इंसेक्ट के थ्रू भी हो रहा है। बट यहाँ पे स्टेटमेंट क्या है, इसेंशियल है, अनिवार्य है। हिंदी में देखना अनिवार्य है, तो अनिवार्य के लिए जो अपना स्टेटमेंट राइट जाएगा या ऑप्शन राइट जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, फोर्थ नंबर राइट हो जाएगा। क्लियर है? Next, in majority of organism the male gamete, NCERT का स्टेटमेंट है, बिल्कुल अच्छे से ध्यान दे लें आप, ठीक है। In majority of organism the male gamete is and female gamete is, तो अपन जानते हैं कि जो मेल गैमीट होते हैं वो क्या होते हैं आपके, मोटाइल होते हैं, क्लियर है। और जो फीमेल गैमीट होते हैं वो स्टेशनरी होते हैं, या अपन इसको बोल सकते हैं क्या, नॉन मोटाइल, बट स्टेशनरी ज्यादा वर्ड आपके राइट रहेगा, ठीक है। स्टेशनरी इसीलिए मैंने आपको पहले यहाँ पे मेंशन किया है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्थ नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, हाँ बच्चों 122 number question, consider the following. यहाँ पे डायग्राम दे रखे हैं। अब ये जो डायग्राम है वो किससे रिलेटेड है, एनसीईआरटी बेस्ड है ये, ठीक है। यहाँ पे जो फर्स्ट डायग्राम है वो है क्लेडोफोरा, सेकंड जो डायग्राम है वो है फ्यूकस, थर्ड जो डायग्राम है वो ह्यूमन के स्पर्म और ओवम का दे रखा है, क्लियर है। अब यहाँ पे आप देखिएगा डायग्रामेटिकली अगर अपन देखें तो यहाँ पे अपने को कुछ इसमें चेंजेस या मॉर्फोलॉजिकली फीचर्स के बेसिस पे अपन इसमें डिफरेंशिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या पूछे है, आइडेंटिफाई गैमीट्स रिस्पेक्टिवली। तो यहाँ पे आप देखिएगा क्या ये ये जो डायग्राम हो हेट्रोगैमीट्स होमो फर्स्ट जो है वो क्या दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा। होमोगैमीट जो है वो नहीं दिखाई दे रहा, होमोगैमीट जो है वो आपके नहीं दिखाई दे रहा। इसका मतलब ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा अपना, रॉन्ग हो जाएगा। सेकंड है नो डाउट ये होमोगैमीट है, बट यहाँ पे ये भी हेट्रोगैमीट है, बट यहाँ पे ये वाला जो है वो होमोगैमीट नहीं है, तो अपना ये भी जो है रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड नंबर क्या है, होमोगैमीट, नो डाउट होमोगैमीट है, मतलब ये मॉर्फोलॉजिकली आपके क्या है, सिमिलर है। और थर्ड सेकंड क्या है आपके होमोगैमीट, तो ये हेट्रोगैमीट है। और थर्ड क्या है आपके हेट्रोगैमीट, तो ये हेट्रोगैमीट है, बट ये वाला जो सेकंड जो ऑप्शन है मतलब इसके अंदर होमोगैमीट नहीं है, ये क्या हेट्रोगैमीट है। बट अगर अपन यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन देखें, होमोगैमीट है, हेटेरोगेमीट है और हेटेरोगेमीट है। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ नंबर जो है वो अपना राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, next, Chara show occurrence of reproductive structure. Chara, देखो ये एनसीईआरटी के अंदर आपके जो है वो डायग्राम मेंशन कर रखा है पेज नंबर 12 पे। मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूं, पेज नंबर 12 पे जो फिगर है वो मेंशन कर रखा है। अब कारा जो है वो एक ग्रीन एल्गा है, ठीक है, और इसके अंदर कौन सा स्ट्रक्चर होता है? देखो पहले ऑप्शन देख लेते हैं, stamen, carpel on the same plant, upper antheridium, lower oogonium on different plant, upper oogonium, lower antheridium on the same plant, और फोर्थ है antheridiophore, archegoniophore on the different plant. अगर यहां पे अपन कारा का स्ट्रक्चर देखें इस तरीके से, अपन स्ट्रक्चर अगर देखें कारा का, तो अपने को कुछ इस तरीके से जो है वो आपके स्ट्रक्चर इसके अंदर दिखाई देगा, ठीक है, इस तरीके से। और ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, कारा के अंदर, तो ये वाला जो स्ट्रक्चर है इसको अपन क्या बोलते हैं? ऊगोनियम। और इस स्ट्रक्चर को अपन क्या बोलते हैं? एन थ्री डी एम, ठीक है। ऊगोनियम को अपन क्या बोलते हैं? न्यूक्यूल। और इसको अपन बोलते हैं ग्लोब्यूल। क्लियर है? अब क्योंकि ये सेम ब्रांच पे आपको दिखाई दे रहा है, है ना, और इस स्ट्रक्चर को अपन क्या बोल रहे हैं? ऊगोनियम बोल रहे हैं और एंथ्रीडियम बोल रहे हैं। एनसीईआरटी का क्लियरली जो है वो स्टेटमेंट जो है वो डायग्राम फॉर्म में जो है वो आपको दिखाई देगा। तो इसका जो अपना आंसर है वो स्टेमन नहीं होगा, क्योंकि स्टेमन जो होता है वो हायर प्लांट्स के अंदर देखने को मिलता है, और कार्पल जो होता है वो भी हायर प्लांट्स के अंदर देखने को मिलता है। Upper antheridium and lower oogonium on the different plant, मतलब upper antheridium and lower oogonium on the different plant नहीं है, ये भी स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड नंबर है upper oogonium lower antheridium on the same plant, तो सेम प्लांट पे जो है वो अपना अपर ऊगोनियम और लोअर एंथ्रीडियम स्ट्रक्चर जो है वो दिखाई दे रहा है। Antheridiophore and archegoniophore on the different plant, ये भी नहीं होगा, क्योंकि ये बेसिकली जो है वो मार्केंशिया के अंदर जो है वो देखने को मिलता है, ब्रायोफाइट्स के अंदर देखने को मिलता है। तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा। इसका मतलब अपना जो आंसर है राइट, थर्ड नंबर ऑप्शन जो है वो आपके क्या रहेगा? राइट रहेगा। Okay, next, Those animals give birth to young ones, मतलब जो जीव नवजात उत्पन्न करते हैं कहलाते हैं। तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो विविपेरस जो हैं वो आपके क्या रहेंगे, ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो आपके क्या करते हैं, give birth to young ones, ठीक है। एम्फीबियंस नहीं होंगे इसके अंदर, ओवो विविपेरस भी नहीं होंगे और ओवीपेरस भी नहीं होंगे जो एग दे रहे हैं, ठीक है। ओवो विविपेरस का मतलब जो एग भी दे रहे हैं और जर्मिनेशन भी कर रहे हैं। जैसे प्लांट की बात करें तो प्लांट के अंदर क्या होता है, जैसे एक राइजोफोरा एक प्लांट होता है, उसके अंदर सीड को जर्मिनेट या जर्मिनेट होने मतलब सोइल में जर्मिनेट होने से पहले उसके अंदर क्या हो जाता है, जर्मिनेशन प्रोसेस देखने को मिल जाता है। तो अपना जो आंसर है वो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट जो ऑप्शन है वो आपके क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। Next, what is the ploidy of ovary, anther, egg, pollen, male gamete and zygote. देखो यहाँ पे जो ओवेरी है नो डाउट टू एन रहेगा, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर रहेगा। एंथर जो स्ट्रक्चर है वो कैसा रहेगा, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर रहेगा। एग जो है वो कैसा रहेगा, हैप्लॉइड स्ट्रक्चर रहेगा। पोलन जो है वो कैसा स्ट्रक्चर रहेगा, वो भी हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है। और मेल गैमीट भी क्या रहेगा, हैप्लॉइड स्ट्रक्चर। और जाइगोट क्या रहेगा, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर रहेगा, क्योंकि वो गैमीट के फ्यूजन से बन रहा है, ठीक है। तो जाइगोट क्या हो गया, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर हो गया। तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो ओवेरी जो है क्या टू एन है, यस टू एन है। एंथर टू एन है, ठीक है। एग जो है वन, ठीक है, एन हो गया। पोलन क्या हो गया, एन हो गया। मेल गैमीट क्या हो गया, एन हो गया। और जाइगोट भी क्या हो गया, टू एन हो गया। अब इसमें देखें तो इसमें आपके मैच नहीं कर रहे हैं, इसमें देखें तो इसमें भी मैच नहीं कर रहा है, और इसमें देखें तो इसमें भी मैच नहीं कर रहा है। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट जो ऑप्शन है वो अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। देखो ऐसे जो क्वेश्चन है जिसमें आपको फर्स्ट ऑप्शन ही दिख जाए और उससे रिलेटेड कर जाए, तो आपको अदर ऑप्शन से जो है वो स्किप होना चाहिए, बचना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आंसर आपको फर्स्ट ऑप्शन में ही जो है इसके रिस्पेक्ट में जो है वो आपके क्या है, दिखाई दे रहा है। तो आप सेकंड थर्ड फोर्थ ऑप्शन नहीं भी पढ़ोगे ना तो भी आपका जो है वो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Okay, next, no individual organism immortal except, ये एनसीईआरटी बेस्ड है जो रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म के अंदर जो दे रखा है, no individual organism immortal except. देखो single cell organism, green plants, sponge, hydra. अगर यहां पे कहें कि इमोर्टल, इमोर्टल का मीनिंग क्या हुआ कि जो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है वो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, जैसे अगर अपन बात करें यहां पे किसकी, बैक्टीरिया की बात करें या फिर अमीबा की बात करें, तो ये सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म जो होता है इनके अंदर क्या देखने को मिलता है, बाइनरी फिजन। क्या देखने को मिलेगा, बाइनरी फिजन देखने को मिलेगा। तो इसमें क्या होगा कि जो दो सेल बन रहा है एक सिंगल सेल से, ये सेल है, ये दो सेल बन रहा है, तो यहाँ पे दो सेल बना और ये दोनों सेल जो है वो क्या है, इक्वल है, इक्वल इन साइज। क्या रहेगा, इक्वल इन साइज। तो पीछे कुछ नहीं रहा, पीछे जो है वो कुछ भी नहीं रहा। जो ये पेरेंटल सेल था ये वापस से दो न्यू सेल का क्या कर गया, फॉर्मेशन कर गया, ठीक है। सेकंड अगर अपन देखें जैसे ग्रीन प्लांट्स, तो ग्रीन प्लांट्स के अंदर क्या होता है आपके इमोर्टल नहीं होता, उसके अंदर सेल्स जो है वो डेड भी होता है, ठीक है, इसलिए इसको अपन इमोर्टल कंसीडर नहीं करेंगे। स्पॉन्ज जो होता है मल्टी सेलर, उसके अंदर भी क्या होता है आपके इमोर्टल फीचर जो है वो शो नहीं होगा। और हाइड्रा जो है उसके अंदर भी जो है वो आपके इमोर्टल फीचर शो नहीं होगा। तो जो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है उनके अंदर आपके क्या हो जाएगा, इमोर्टल नेचुरली देखने को मिलेगा। हाँ, एक्सीडेंटली कुछ हो जाए तब वो सेल डेड हो सकता है, अदरवाइज वो नेचुरली क्या रहेगा, इमोर्टल रहेगा। इसलिए अपना जो ऑप्शन है वो फर्स्ट जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Next, which of the following sequence of organism correct in respect of the life span? जीवन काल से संबंधित कौन सा क्रम सही है? तो यहाँ पे चार आपको जो है वो ऑर्गेनिज्म के नेम दे रखे हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे बात करूं पैरट, ठीक है, crocodile, crocodile, crow and crocodile, clear, crocodile, crow और बटरफ्लाई। एनसीईआरटी के अंदर जो है ये क्लियरली जो है वो आपके क्या है मेंशन कर रखा है, ठीक है, पेज नंबर चार के अंदर फिगर 1.1 में। पैरट का जो लाइफ स्पान होता है वो होता है 140 ईयर। क्रोकोडाइल का जो लाइफ स्पान होता है वो होता है 60 ईयर। क्रो का जो लाइफ स्पान होता है वो होता है 15 ईयर। बटरफ्लाई का जो लाइफ स्पान है वो है वन से लेकर के टू वीक का होता है। तो अब इसके अकॉर्डिंग अगर अपन देखें तो पैरट, क्रोकोडाइल, क्रो, बटरफ्लाई, इसको भी देख लेते हैं। क्रोकोडाइल, पैरट, क्रो, बटरफ्लाई नहीं होगा ये। क्रो, पैरट, क्रोकोडाइल, बटरफ्लाई ये भी नहीं होगा। पैरट, क्रो, क्रोकोडाइल, बटरफ्लाई ये भी नहीं होगा। तो अपना जो आंसर है वो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट नंबर जो है अपना जो आंसर है वो क्या हो जाएगा आपके फर्स्ट नंबर क्या रहेगा, राइट रहेगा। Next, which of the following is a false statement. निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? आपको कुछ स्टेटमेंट देखने, फिर अपन देखेंगे इसमें से फॉल्स स्टेटमेंट कौन सा है। Each organism evolve on mechanism to multiply and produce offspring. Asexual reproduction is uniparental, sexual reproduction is biparental, और फोर्थ नंबर है in asexual reproduction fertilization occur. देखो जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो ये कह रहा है कि हर एक ऑर्गेनिज्म जो है वो अपने को मल्टीप्लाई करने के लिए या अपना नंबर बढ़ाने के लिए वो कहीं ना कहीं मोड ऑफ रिप्रोडक्शन डेवलप कर रहा है, चाहे वो एसेक्सुअली करे चाहे वो आपके सेक्सुअली करे। तो सही आपके जो है वो स्टेटमेंट है ये। Asexual reproduction is uniparental, NCERT में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो है वो यूनिपेरेंटल, जो सिंगल पेरेंट है वो ही आपके क्या होता है, पार्टिसिपेट करेगा। तो ये भी स्टेटमेंट सही है। थर्ड नंबर है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन is biparental. हाँ, इसके अंदर जो है वो आपके क्या होगा कि बाईपेरेंटल होगा, मेल एंड फीमेल जो है वो आपके पार्टनर जो है वो उसमें रहेंगे और मेल और फीमेल गैमेट का क्या करेंगे, प्रोडक्शन करेंगे और उनमें फ्यूजन होगा और फ्यूजन होकर के जायगोट का क्या होगा, फॉर्मेशन होगा। तो ये भी आपके क्या हो जाएगा, सही स्टेटमेंट हो जाएगा। बट एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन फर्टिलाइजेशन, तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर जो है वो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस देखने को नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब ये जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो गया। ठीक है, तो फोर्थ नंबर स्टेटमेंट मतलब फॉल्स स्टेटमेंट के रिगार्डिंग में बता रहे हैं अपन। ठीक है, तो फोर्थ नंबर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, क्लोन is, ठीक है, एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट है, clone is morphologically dissimilar to parent नहीं होगा, जेनेटिकली डिसिमिलर टू पेरेंट ये भी नहीं होगा, morphologically similar but genetically different to parent नहीं होगा, और morphologically and genetically similar to parent ये क्या हो जाएगा, अपना राइट स्टेटमेंट हो जाएगा। क्योंकि एक्चुअल में जो क्लोन है किससे बनता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। किससे बनता है भाई, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोडक्ट है, तो वो मॉर्फोलॉजिकली भी सिमिलर रहेगा और जेनेटिकली भी क्या रहेगा, सिमिलर रहेगा। इसलिए अपना इसके रिस्पेक्ट में जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, fourth number. Next, Among the following which one is not a method of asexual reproduction? तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिगार्डिंग जो है वो कौन सा मेथड नहीं है? क्या बडिंग है? यस, बडिंग है। कोनिडिया जैसे फंगस के अंदर जो है वो देखने को मिलता है। गेमीट फ्यूजन ये नहीं होगा क्योंकि ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर देखने को मिलता है। और बाइनरी फ्यूजन भी जो है वो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है किसका? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड नंबर ऑप्शन आ जाएगा। Next, in flowering plants diversity of structure of the inflorescence, flower, floral parts. देखो फ्लावर के अंदर जो डिफरेंट टाइप ऑफ डाइवर्सिटीज है, किसके रिस्पेक्ट में? इनफ्लोरिसेंस के रिस्पेक्ट में या पुष्प, पुष्पीय भाग के रिस्पेक्ट में या पुष्पक्रम के रिस्पेक्ट में जो है उससे रिलेटेड जो है वो अपने को क्या जो है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। Are responsible for making our garden beautiful, ये नहीं होगा। एंश्योर सेल्फ पॉलिनेशन, ठीक है, ये भी जो स्टेटमेंट है इसके रिस्पेक्ट में नहीं होगा। Are adaptation to ensure formation of end product of sexual reproduction, ठीक है। और फोर्थ नंबर क्या है? एंश्योर एनेमोफिली, तो ये भी नहीं होगा। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा इसके रिस्पेक्ट में? थर्ड नंबर जो है आंसर राइट हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे बड़ा पॉइंट जो क्या है? एंड प्रोडक्ट। तो यहाँ पे एंड प्रोडक्ट क्या बनता है भाई? सीड एंड फ्रूट का फॉर्मेशन। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है यहाँ पे कि भाई जो एंड प्रोडक्ट है वो एंड प्रोडक्ट अपना क्या बन रहा है, मतलब फ्लावर्स के अंदर क्या बन रहा है, सीड्स एंड फ्रूट्स का क्या हो रहा है आपके फॉर्मेशन हो रहा है। तो इसका राइट जो स्टेटमेंट है वो राइट स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा? थर्ड नंबर स्टेटमेंट हो जाएगा। Next, which of the following statement is not true? निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? The storage tissue of rice and other cereals grains is endosperm, सही बात है, ये एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है ये। Outermost layer of endosperm of maize grain is aleurone layer, ये भी सही बात है। In black pepper persistent nucellus is perisperm, तो ये भी सही बात है। ब्लैक पेपर के अंदर जो है वो पेरिस्पर्म बोला जाता है न्यूसेलस को, क्योंकि वो आपके रेजिड्यूल फॉर्म के अंदर या अवशिष्ट फॉर्म में क्या होता है, प्रेजेंट रहता है। The transformation of ovule into seed and ovary into fruit does not proceed simultaneously. ये जो स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट आप देखिएगा डज not यहां पे दे रखा है। देखो यहां पे ये है कि ये जो स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट आपके बिल्कुल क्या है, राइट जो है वो आपके रहेगा, ठीक है। और इसके अंदर जो है वो आपके अगर अपन देखें the transformation of ovules into seed and ovary into fruit does not proceed simultaneously. तो यहाँ पे जो ये स्टेटमेंट है इसके रिस्पेक्ट में not true के रिस्पेक्ट में जो है वो आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। क्यों होगा रॉन्ग यहाँ पे? क्योंकि देखो सीड या जो फ्रूट होते हैं वो फूड के लिए जो होते हैं वो एक दूसरे पे कभी भी जो है वो डिपेंडेड नहीं होते हैं। तो इनका जो डेवलपमेंट होता है, ठीक है ना, वो साइमल्टेनियसली होता है, साथ साथ ही चलता है। सीड भी बन रहा है और साथ साथ में क्या बन रहा है, फ्रूट का भी क्या हो रहा है, फॉर्मेशन भी देखने को मिल रहा है। तो ये स्टेटमेंट not true के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट एनसीईआरटी बेस्ड जो है वो आपके स्टेटमेंट है यहाँ पे, ये है पेज नंबर 22 से, ठीक है, लिया गया है, एनसीईआरटी बेस्ड है। और यहाँ पे जो है वो डायग्राम दे रखा है। देखो यहाँ पे ए जो है वो मेंशन कर रखा है, सी यहाँ पे जो है वो मेंशन कर रखा है, बी को जो है यहाँ पे मेंशन कर रखा है, और यहाँ पे ये वाला जो स्ट्रक्चर है इसको मेंशन कर रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बताना है कि जो लेयर्स है उन लेयर्स का जो है वो आपके क्या सीक्वेंस क्या है। तो अपन जानते हैं जो फर्स्ट जो ए है वो किसको डिनोट करेगा, यहाँ पे देखते हैं क्या ये एंडोथीशियम है, कनेक्टिव है, स्पोरोजीनस टिश्यू है, टेपिटम है, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। कनेक्टिव है तो कनेक्टिव है, स्पोरोजीनस टिश्यू है, क्या स्पोरोजीनस टिश्यू ये भी है, एंडोथीशियम है, सी भी आपके जो है वो एंडोथीशियम है, और टेपिटम जो है ये आपके टेपिटम लेयर हो गया, ठीक है। और भी देख लेते हैं अपन, स्पोरोजीनस टिश्यू ए नहीं, ये नहीं होगा। अब ये नहीं है तो इसका मतलब अदर भी जो है वो आपके नहीं होंगे, ठीक है। फोर्थ नंबर क्या है, टेपिटम है, क्या ये ए टेपिटम है, ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन जो है वो राइट है। Next, every cell of sporogenous tissue is treated as in anther. देखो एंथर के अंदर अगर अपन बात करें तो स्पोरोजीनस टिश्यू या बीजाणुजन ऊतक की प्रत्येक कोशिका किस तरीके से व्यवहार करती है, तो अपन जानते हैं जो स्पोरोजीनस टिश्यू होता है इस तरीके से ये स्पोरोजीनस टिश्यू हो गया, इसके अंदर ये स्पोरोजीनस टिश्यू है, इस स्पोरोजीनस टिश्यू की हर एक सेल, प्रत्येक कोशिका किस तरीके से व्यवहार करती है? माइक्रोस्पोर मदर सेल। और इसी माइक्रोस्पोर मदर सेल से आगे चल करके क्या बनते हैं? माइक्रो स्पोर का क्या होता है? फॉर्मेशन होता है। तो ये जो स्पोरोजीनस टिश्यू, इसके अंदर होमोजीनस जो टिश्यू प्रेजेंट है, ठीक है, और यही जो है वो माइक्रोस्पोर मदर सेल का क्या करेगा? फॉर्मेशन करेगा, और उसी से जो है वो आपके माइक्रोस्पोर का क्या होगा? फॉर्मेशन होगा। तो क्या ये ट्रीट होगा माइक्रोस्पोर? नहीं। क्या ये पोलन की तरह ट्रीट होगा? नहीं। माइक्रोस्पोर मदर सेल या पोटेंशियल पोलन के अंदर क्या इसको ट्रीट किया जाएगा? यस। फोर्थ नंबर देख लेते हैं, मेगास्पोर मदर सेल, क्योंकि ये फीमेल से रिलेटेड है तो ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा अपना रॉन्ग हो जाएगा। तो इसका मीनिंग क्या हुआ? इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? थर्ड नंबर राइट हो जाएगा। Next, when anther mature dehydrate the separate dissociation from each other and develop into. तो जैसे अपन जानते हैं कि जब एंथर का क्या होता है, डेहिसेंस होता है, मतलब जब वो स्फुटित होता है, रप्चर होता है, तो वहां से जो रप्चर होने से पहले अगर अपन देखें तो जो माइक्रोस्पोर होते हैं वो माइक्रोस्पोर किस फॉर्म में होते हैं, किस फॉर्म में होंगे? टेट्राड में। ये है आपके माइक्रोस्पोर, ठीक है, माइक्रोस्पोर हो गए। तो ये माइक्रोस्पोर टेट्राड फॉर्म के अंदर है, बट जैसे ही एंथर जो है वो रप्चर होने वाला है तो उससे पहले ये माइक्रोस्पोर क्या होंगे, आपके पोलन ग्रेन में क्या हो जाएंगे, फॉर्म हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या होंगे, ये सेल्स क्या हो जाएगी, सेपरेट होगी, और यही आगे चल करके क्या बना देंगे, एंथर का क्या करेंगे, फॉर्मेशन कर देंगे। तो when anther mature dehydrate the microspore separate dissociate from each other and develop into pollen grain. तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो मेगास्पोर एम्ब्रियोसैक नहीं होगा, माइक्रोस्पोर्स पोलन ग्रेन ये होगा इसके अंदर आंसर, पोलन ग्रेन और मेगास्पोर ये भी नहीं होगा, और मेगास्पोर और माइक्रोस्पोर ये भी नहीं होगा। तो अपना जो आंसर है वो आंसर राइट हो जाएगा कौन सा, इस स्टेटमेंट के रिगार्डिंग में सेकंड नंबर। क्लियर है? नेक्स्ट, Which layer not perform the function of protection and help in dehiscence of anther? निम्न में से कौन सी परत संरक्षण व परागकोश स्फुटन में सहायक नहीं होती है? तो यहां पर जानते हैं एपिडर्मिस होता है, एंडोथीशियम होता है, मिडिल लेयर भी होता है, बट जो टेपिटम लेयर है वो टेपिटम लेयर नहीं होगा। टेपिटम लेयर जो होता है वो एक्चुअली वास्तविक रूप से जो है डेवलपिंग जो माइक्रोस्पोर मदर सेल है या लघु बीजाणु मातृ कोशिका है या जो लघु बीजाणुओं को क्या करती है, पोषण या न्यूट्रिशन क्या करती है, प्रदान करती है। तो इसलिए यहाँ पे इस स्टेटमेंट के रेस्पेक्ट में फोर्थ ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Next, during pollen grain development first division, pollen grain के अंदर फर्स्ट डिवीजन हो रहा है और क्या बनेगा ये पूछ रहा है। परागकण के परिवर्धन के दौरान प्रथम विभाजन का परिणाम है। तो अपन जानते हैं परागकण के अंदर जैसे ही फर्स्ट डिवीजन होता है, नो डाउट जो परागकण जो होता है, है ना, पोलन ग्रेन जो होता है वो हैप्लॉइड होता है, अगुणित होता है। तो उसके अंदर जब फर्स्ट डिवीजन होगा तो उसमें दो सेल बनेगी, एक तो बनेगी कौन सी, वेजिटेटिव सेल, और एक कौन सा बनेगा, जनरेटिव सेल का, या एक तो बनेगी कायिक कोशिका और एक क्या बनेगी, जननी कोशिका। तो उसमें से अगर अपन देखें तो क्या ला, a large vegetative cell and smaller generative cell, तो ये स्टेटमेंट आपके क्या हो जाएगा, एनसीईआरटी बेस्ड है ये पूरा, तो ये स्टेटमेंट अपना क्या होगा, राइट हो जाएगा। और भी देखते हैं, a large generative cell and smaller vegetative cell नहीं होगा, बोथ सेल इक्वल साइज नहीं होगा, a large vegetative cell with small and irregular nucleus, ठीक है ना, स्मॉल नहीं होता है इसके अंदर, इसके अंदर होता है क्या, लार्ज साइज का क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगा आपके, रॉन्ग हो जाएगा। तो इसके रिस्पेक्ट में अगर अपन देखें तो कौन सा ऑप्शन राइट रहेगा, फर्स्ट नंबर जो ऑप्शन है वो क्या रहेगा, राइट रहेगा। Next, which statement is false. देखो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो फॉल्स है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, ये आपको पहचानना है। In over 60% angiosperm pollen grain are shedded in two cell stage. सही बात है, एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है कि जो एंजियोस्पर्म्स है उनमें से 60% जो है एंजियोस्पर्म उसके जो पोलन ग्रेन्स है वो टू सेल फॉर्म में क्या होते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं, ट्रांसफर हो जाते हैं। जो स्टिग्मा पार्ट है वहां पे क्या हो जाएंगे, ट्रांसफर हो जाएंगे। क्लियर है? तो ये स्टेटमेंट आपके क्या है, राइट है। 40% of angiosperm pollen grain are shedded at 3 cell stage, ये भी सही बात है, ठीक है। Intine layer made up of by sporopollenin, तो ये स्टेटमेंट जो है वो क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। Germ pore present where sporopollenin is absent, ये भी सही है। तो इंटाइन लेयर के अंदर मैं आपको बताता हूं डिपोजिशन होता है किसका, पेक्टो सेलुलोज का। किसका डिपोजिशन होगा? पेक्टो सेलुलोज का। तो ये स्टेटमेंट अपना इस फॉल्स के रेफरेंस में क्या हो जाएगा? राइट रहेगा। Next, about diagram show some stages of microspore maturation. A B C को आइडेंटिफाई करना है। तो यहां पे अपन क्लियरली कहें तो फर्स्ट स्टेटमेंट अगर अपन देखें, क्या ये सिमेट्रिक स्पिंडल है? नहीं। अब देखो ए अगर गलत आ गया इसका मतलब उस ऑप्शन को आप छोड़ दो, आगे पढ़ो ही मत, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट क्या है? ए सिमेट्रिकल स्पिंडल है, सही बात है, एसिमेट्रिकल स्पिंडल है। वेजिटेटिव सेल है क्या? बी वेजिटेटिव सेल है। सी जो है वो क्या है? जनरेटिव सेल है। तो ये स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। और भी देख लेते हैं, एसिमेट्रिकल है, सही बात है, एसिमेट्रिकल अभी तक। जनरेटिव सेल है क्या? नहीं। ये जो लार्ज सेल है ये कैसी है? वेजिटेटिव सेल है। और ये स्टेटमेंट अपना क्या हो गया? रॉन्ग हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या ये सिमेट्रिक है? तो ये भी स्टेटमेंट अपना क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। तो यहाँ पे जो राइट स्टेटमेंट है वो राइट स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा? सेकंड स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। और मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि इसके अंदर जितने भी डायग्राम हैं वो डायग्राम सारे के सारे जो हैं वो एनसीईआरटी बेस्ड है, ठीक है। और सारे के सारे जो डायग्राम है वो अच्छे से आप क्लियर कर लें, ठीक है ना, वन बाय वन करके, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट इसके रेफरेंस में कौन सा हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, माइक्रोस्पोर वेजिटेटिव सेल बनाता है, जनरेटिव सेल बनाता है, और ये जनरेटिव सेल क्या बनाता है? टू मेल गैमीट का क्या करता है? फॉर्मेशन करता है। तो अपन जानते हैं जो माइक्रोस्पोर होते हैं वो क्या होते हैं? एन होते हैं, ठीक है। अब इस माइक्रोस्पोर से टू सेल का क्या हो रहा है? फॉर्मेशन हो रहा है। तो यहां पे जो डिवीजन होगा वो डिवीजन कैसा होना चाहिए? माइटोसिस डिवीजन होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या दे रखा है देखो ए और बी के रेस्पेक्ट में, क्या ये मियोसिस होगा? नहीं। तो मियोसिस फर्स्ट दे रखा है, इसका मतलब दूसरा भी अगर सही भी है तब भी इसको गलत करना पड़ेगा। सेकंड माइटोसिस होगा, यस माइटोसिस होगा, लेकिन यहाँ पे मियोसिस नहीं होगा। थर्ड नंबर स्टेटमेंट क्या है? मियोसिस होगा, मियोसिस होगा क्या? नहीं होगा। बट फोर्थ जो है माइटोसिस और माइटोसिस, ये स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे माइटोसिस है, यहाँ पे दो सेल बन रहा है, ठीक है। अब इस जनरेटिव सेल के अंदर फर्दर आपके क्या होगा? माइटोसिस डिवीजन देखने को मिलेगा, और माइटोसिस डिवीजन से आपके क्या बनेंगे? टू मेल गैमीट का क्या होगा? फॉर्मेशन हो जाएगा। तो अपना ऑप्शन जो है वो राइट कौन सा हो जाएगा? देखो ये भी एन है, मैं मेंशन कर देता हूं यहाँ पे, ये भी एन है और ये भी क्या है? एन स्ट्रक्चर है, हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है। तो अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा? फोर्थ नंबर जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, Pollen grain represent male gametophyte, पहला statement. Pollen grain of many species cause severe allergy. Pollen grain are rich in nutrients. All species pollen grain size, shape, colour and design are same. In vitro pollen grain germinate required 1% sugar solution. ये कुछ अपने सामने स्टेटमेंट है स्टूडेंट्स। अब इनमें से अपने को ये देखना है कि इसमें से फॉल्स स्टेटमेंट कौन सा है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और एनसीईआरटी बेस्ड है, ये सारे के सारे एनसीईआरटी के स्टेटमेंट है। क्लियर है? Pollen grain represent male gametophyte, सही बात है, मेल गैमेटोफाइट को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है, तो ये स्टेटमेंट आपके क्या है, राइट हो जाएगा। Pollen grain of many species cause severe allergy, ये भी सही बात है। डिफरेंट टाइप ऑफ स्पीसीज के जो है वो आपके पोलन ग्रेन क्या करते हैं, एलर्जी कोज करते हैं। जैसे एलर्जी की अगर अपन बात करें, जैसे अस्थमा हो गया, ठीक है ना, या अदर जो एलर्जी के ए, आपको देखने को मिलेगा सिम्टम्स, वो सारे के सारे इसी से रिलेटेड हैं। थर्ड नंबर जो है क्या, pollen grain are rich in nutrients, yes, इनको जो है वो टेबलेट फॉर्म के अंदर भी, ठीक है। देखो ये जितने भी स्टेटमेंट है इसके सराउंडिंग जितना भी मैटर कवर हो रहा है, मैं यहाँ पे सारा मैटर कवर करने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो न्यूट्रिएंट्स है तो इसीलिए इनके जो टैबलेट्स है या जो सिरप है वो क्या किए जाते हैं, यूज किए जाते हैं। जो एथलीट्स वगैरह होते हैं, है ना, या जो हॉर्स वगैरह जो होते हैं उनको जो है वो ये दिए जाते हैं, ठीक है, एनर्जी बूस्टर के रूप में, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी अपना जो है वो राइट हो जाएगा। All species pollen grain size, shape, colour and design are same, ये स्टेटमेंट स्टूडेंट्स अपना क्या है, रॉन्ग है। क्यों है? क्योंकि जो स्पीसीज होती है पोलन ग्रेन की, उनके अंदर उसका जो शेप है, जो साइज है, या जो कलर है, या जो डिजाइन पैटर्न है, वो डिजाइन पैटर्न जो है कैसा होता है, डिफरेंट होता है, सेम नहीं होता है, इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, रॉन्ग। और एक चीज मैं आपको इंटरेस्टिंग बता देता हूं, जो डिजाइन पैटर्न है ये कौन डिसाइड करता है, ये एक्साइन लेयर, एक सेकेंड, ये जो है वो आपके कौन, एक्साइन लेयर के अंदर आपके क्या है, स्पोरोपोलेनिन का जो डिपोजिशन है वो डिसाइड करता है कि किस तरह का जो है वो डिजाइन पैटर्न उसके अंदर देखने को मिलेगा। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। In vitro pollen grain germination required 1% sugar solution, तो ये भी स्टेटमेंट अपना क्या है, रॉन्ग रहेगा, ठीक है। इस चीज को आप अच्छे से, ये एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है, ठीक है ना। यहाँ पे शुगर सॉल्यूशन जो है वो कितना चाहिए, 10% होना चाहिए, ठीक है ना, तभी जो है इन विट्रो मतलब जो लेबोरेटरी कंडीशन है, लैब के अंदर जो है वो अपन कोई भी कार्य कर रहे हैं, कोई भी वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे 1% शुगर सॉल्यूशन नहीं है, यहाँ पे कितना है, होना चाहिए 10% अकॉर्डिंग एनसीईआरटी स्टेटमेंट, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो अब आप मैच करिएगा कि यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है या कौन सा जो ऑप्शन है वो रॉन्ग है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन जो है वो मेरे को रॉन्ग लग रहा है, फर्स्ट और सेकंड नहीं है, ये फोर्थ जो है वो आपके रॉन्ग है बट सेकंड नहीं है। फर्स्ट जो है वो आपके और सेकंड ये भी नहीं है, और ये जो है वो आपके फर्स्ट और थर्ड जो है ये भी नहीं है। तो अपना ऑप्शन जो है वो राइट जाएगा, वो कौन सा जाएगा, थर्ड नंबर राइट जाएगा। Next, pollen grain is 25 to 50 micrometre, micrometre student इसको करेक्ट कर लें, माइक्रोमीटर, क्लियर है। Pollen grain is 25 to 50 micrometre in diameter, ठीक है। Pollen grain are well preserved as fossils due to sporopollenin deposition. Vegetative cell is bigger, has abundant food reserve material. Pollen grain cannot lead to chronic respiratory disorder. ये कुछ स्टेटमेंट्स है students. How many statements false, अपने को ये देखना है कि इसमें से फॉल्स स्टेटमेंट कितने हैं। अगर मैं पहले स्टेटमेंट की बात करूं तो एनसीईआरटी के अंदर क्लियरली मेंशन कर रखा है कि साइज जो है वो 25 से लेकर के 50 माइक्रोमीटर इन डायामीटर जो है वो देखने को मिलता है। तो ये स्टेटमेंट अपना क्या है, राइट है। Pollen grain are well preserve as fossils due to sporopollenin deposition, सही बात है, क्योंकि उसके अंदर जो एक्साइन है उसके अंदर स्पोरोपोलेनिन का क्या होता है, डिपोजिशन होता है, और स्पोरोपोलेनिन जो है वो इतना हार्ड होता है, ठीक है, और इतना टफ स्ट्रक्चर है कि आज तक के रिकॉर्ड में एट प्रेजेंट टाइम न तो वो किसी एंजाइम से, न किसी केमिकल से, न किसी आपके टेम्परेचर से, है ना, न किसी एसिड से जो है वो आपके डिग्रेड हुआ है। तो इसका यूज जो है वो अपन एज ए फॉसिल्स फॉर्म में या लॉन्ग टाइम पीरियड तक पोलन ग्रेन को स्टोर करने में क्या कर सकते हैं, यूज ले सकते हैं। वेजिटेटिव सेल is bigger, सही बात है, has abundant food reserve material, ये भी सही है। Pollen grain can not lead to chronic respiratory disorder, नहीं ऐसा नहीं है। पोलन ग्रेन जो होते हैं वो काफी सीरियस जो है रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर जो है वो आपके करते हैं। जैसे अस्थमा की बात करें, आप जानते हो अगर अस्थमा किसी को हो जाता है तो उस पर्सन की जो है वो डेथ भी हो सकती है, है ना। तो ये क्रोनिक जो है वो आपके रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर क्या करते हैं, कॉज करते हैं। तो ये स्टेटमेंट जो है वो आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। मतलब इनमें अगर अपन देखें तो अपना जो एक स्टेटमेंट जो है वो आपके क्या है, रॉन्ग है। तो इसका ऑप्शन क्या आ जाएगा, फर्स्ट आ जाएगा। Next, which of the following is correct about parthenium carrot grass. Parthenium से संबंधित कितने कथन सही है?
Parthenium came into India as a contaminated with improved, sorry imported wheat, सही बात है, ये एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है ये, ठीक है। Second, it has become ubiquitous in occurrence, ये भी सही बात है, ये हर जगह आपको देखने को मिल जाएगा क्योंकि वीट है, वीट तो हर जगह देखने को मिल रहा है, तो ये भी जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा, एनसीईआरटी के स्टेटमेंट है ये। It cause pollen allergy, तो ये भी आपके जो है पोलन एलर्जी क्या करते हैं, कॉज करते हैं पार्थेनियम। तो अपना जो ऑप्शन जाएगा वो क्या जाएगा, मोर देन वन ऑप्शन, तो फोर्थ नंबर ऑप्शन जो है वो अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Next, which of the following have least pollen viability? Cereals like wheat, rice, members of Rosaceae, members of Leguminosae, members of Solanaceae. देखो ये एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि पोलन वायबिलिटी एक्चुअल में होता क्या है, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे डिफाइन कर देता हूं कि जैसे ही पोलन, जैसे ये एक या पोलन हो गए आपके इस तरीके से, ये जो पोलन है, पोलन ग्रेन, ठीक है, पोलन ग्रेन हो गया, इन पोलन ग्रेन को एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर अंदर कहां पे ट्रांसफर होना होता है, कहां पे ट्रांसफर होना होगा, स्टिग्मा स्ट्रक्चर पे, पिस्टल या कार्पल का जो पार्ट है वहीं पे ट्रांसफर होना होगा। तो a time period between pollen grain land on stigma structure for the pollination, तो ये जो टाइम पीरियड है इसी को अपन क्या बोलते हैं, पोलन वायबिलिटी। तो यहाँ पे जो सीरियल्स है उनके अंदर एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि 30 मिनट के अंदर अंदर अगर पोलन ग्रेन इस पे ट्रांसफर हो जाए तब तो उनका जर्मिनेशन हो जाएगा, अदरवाइज नहीं होगा। ये एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है। बट रोजेसी, लेग्यूमिनोसी और सोलेनेसी जो है उनके अंदर ये सर्वाइव कर सकते हैं, मंथ्स तक क्या कर सकते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं। स्टूडेंट एनसीईआरटी का बहुत क्लियरली स्टेटमेंट दे रखा है कि जो सीरियल्स है उनमें 30 मिनट होता है और जो रोजेसी है, लेग्यूमिनेसी है, सोलेनेसी उनके अंदर मंथ्स तक भी क्या कर सकता है, सर्वाइव, मतलब मंथ्स में भी अगर जाएगा तो ये आराम से पोलन जर्मिनेशन यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो ये स्टेटमेंट, ये वाले स्टेटमेंट, ये वाले स्टेटमेंट क्या हो जाएंगे, रॉन्ग, और अपना जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, फर्स्ट नंबर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, हाँ भाई स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 145, कंसीडर the following, निम्न को ध्यान में रखते हुए, देखो यहाँ पे आपके सामने दो डायग्राम दे रखे हैं, एनसीईआरटी बेस्ड डायग्राम है ये सारे, ठीक है। और इसमें ये पूछा गया है A and B show female reproductive organ of Papaver and Michelia respectively. मतलब यहाँ पे आपको ये भी मेंशन कर दिया गया है क्वेश्चन के अंदर कि ये जो डायग्राम है ये तो पेपेवर का डायग्राम है और ये जो डायग्राम दिखाई दे रहा है आपको ये है माइचेलिया मतलब चंपा। अब आपको ये पहचानना है कि इसके अंदर जो है वो कौन सा मैच कर रहा है। तो एनसीईआरटी का जो डायग्राम है उसके अंदर क्लियरली मेंशन कर रखा है स्टूडेंट्स कि यहाँ पे ये जो फर्स्ट ए डायग्राम है इसके अंदर आपके मल्टी कार्पेलरी कंडीशन होगी, मतलब मोर देन वन कार्पल होंगे, ठीक है। सिनकार्पस पिस्टल ऑफ पेपेवर होगा, ये ये स्टेटमेंट सही है। Multi carpellary apocarpous gynoecium of Michelia, इसमें अगर अपन देखें तो ये सारे के सारे सिंगल सिंगल आपके क्या हैं, कार्पल है। और ये जो कंडीशन है ये कौन सी है, सिनकार्पस कंडीशन है। ये वाली ए वाली जो है वो कैसी है, सिनकार्पस कंडीशन है। तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अगर अपन देखें तो फर्स्ट ऑप्शन जो है अपना राइट है। सेकंड, थर्ड, फोर्थ को भी देख लेते हैं। मल्टीकार्पेलरी एपोकार्पस पिस्टल पेपेवर नहीं होगा, मल्टीकार्पेलरी सिनकार्पस गाइनोशियम नहीं होगा, ठीक है। ए एंड बी मल्टीकार्पेलरी ये भी नहीं होगा, ठीक है। फोर्थ नंबर जो ऑप्शन है ये भी आपके नहीं होगा। तो इसका मतलब इसका जो आंसर है वो आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट नंबर जो ऑप्शन है या फर्स्ट नंबर जो स्टेटमेंट है वो आपके क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर अपन देखें, which of the following have least, sorry sorry one second, yes, match the column first and column second. Clear है यहाँ पे, यहाँ पे यहाँ पे देखिएगा एक सेकेंड, कॉलम फर्स्ट और सेकंड का आपको क्या करना है, मैच करना है, ठीक है। Funicle, mass of cells within ovule with food, hilum, integument, chalaza, nucellus. NCERT के अंदर दे रखे हैं क्लियरली स्टेटमेंट, अपन इसको मैच करते हैं। यहाँ पे फ्यूनिकल्स देखिएगा, फ्यूनिकल्स जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे इसका फिफ्थ नंबर जो है वो आपके मैच करेगा, ठीक है। हाइलम जो है वो हाइलम आपके कौन सा हो जाएगा, ये हाइलम आपका रहेगा कौन सा, ये वाला, क्लियर है। सी जो है इंटेगुमेंट, इंटेगुमेंट कौन सा होगा, थर्ड नंबर वन और two protective layer of ovule हो जाएगा। और फोर्थ नंबर जो है वो आपकी क्या हो जाएगा, चेलेजा, चेलेजा कौन सा हो जाएगा, ऑपोजिट the micropylar and. और न्यूसेलस कौन सा हो जाएगा, mass of cells within ovule with food. अब देखिएगा इसके अंदर अपने को मैच करना है, तो अपन पहले एक बार देखते हैं, जैसे बी के बारे में देख लेते हैं, ठीक है, रैंडमली।
बी जो है, बी अपना क्या आ रहा था, region where body of ovule fused with funicle. तो फोर्थ इसके अंदर कौन सा दे रखा है स्टूडेंट्स, आप देखिएगा ये वाला देखो, क्या बी के अंदर फोर्थ दे रखा है इसके अंदर, इसका मतलब ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, तो इसका मतलब अपना जो आंसर है वो आपके कौन सा हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। देखो ये आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है, इस चीज को आप बिल्कुल ध्यान से देखें कि ये होता है टाइम को बचाना, टाइम सेविंग। आप ऐसा स्टेटमेंट देखिएगा उसमें अगर इस तरीके से दिख रहा है तो आपको अदर स्टेटमेंट पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, आप तुरंत उसको क्या करिए, टिक करिए, ठीक है। तो इसका जो है ऑप्शन कौन सा आ जाएगा, सेकंड आ जाएगा। Next, entry of pollen tube, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Entry of pollen tube in embryo sac by भ्रूण कोश में पराग नलिका का प्रवेश होता है। देखो यहाँ पे अगर अपन देखें तो जैसे डायग्राम अगर अपन बनाएं यहाँ पे इस तरीके से डायग्राम अगर अपन देखें, एक बार मैं इसको वापस से सही बना देता हूं, ठीक है। ये ओव्यूल का स्ट्रक्चर हो गया, क्लियर है। और इसके अंदर ये वाला जो पार्ट है ये हो गया आपके न्यूसेलस वाला पार्ट, और इसके अंदर ये वाला जो पार्ट है ये आपके पार्ट हो गया कौन सा, सिनर्जिड और एक्सएल वाला, और ये हो गया आपके, ठीक है, ये हो गया आपके पोलर न्यूक्लियाई हो गए, ठीक है। अब आप देखिएगा इसमें क्या बोला गया है, entry of pollen tube in embryo sac from chalazal end, from integument end, from micropylar end, from nucellus end. अगर अपन चेलेजल एंड की बात करें, ठीक है, तो चेलेजल एंड मतलब यहां से क्या पोलन ट्यूब की एंट्री होगी, ठीक है, ओव्यूल के अंदर हो सकता है नो डाउट, इंटेगुमेंट के थ्रू, तो क्या पोलन ट्यूब की एंट्री जो है वो आपके इसके थ्रू हो सकता है, हो सकता है। फ्रॉम माइक्रोपाइलर एंड, तो माइक्रोपाइलर एंड से भी जो है वो आपके एंटर कर सकता है, ओव्यूल की बात हो रही है, ठीक है। न्यूसेलस, तो न्यूसेलस के अंदर नहीं होगा इसके अंदर, बट अगर अपन चेलेजा, इंटेगुमेंट और माइक्रोपाइल की बात करें तो, और स्पेशली एम्ब्रियो सैक के रिगार्डिंग में अगर अपन बात करें तो अपने को पता है कि जो पोलन ट्यूब है वो ऑलवेज आपके किसके थ्रू एंटर करेगी, एम्ब्रियो सैक के थ्रू ही क्या करेगी, एंटर करेगी। उसका रीजन क्या है स्टूडेंट्स, उसका रीजन ये है कि यहाँ पे क्या प्रेजेंट होते हैं, फिलीफॉर्म अपरेटस। क्या प्रेजेंट होंगे, फिलीफॉर्म अपरेटस प्रेजेंट रहेंगे। तो ये क्या करेंगे, ये जो पोलन ट्यूब है इसको अपनी तरफ क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। तो पोलन ट्यूब का जो एंट्री है वो पोलन ट्यूब का एंट्री जो है वो किसके थ्रू होगा, फ्रॉम माइक्रोपाइलर एंड, ये एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है, फ्रॉम माइक्रोपाइलर एंड के थ्रू होंगी। तो चेलेजल एंड नहीं होगा, इंटेगुमेंट एंड नहीं होगा, माइक्रोपाइलर होगा और न्यूसेलस के थ्रू भी जो है वो एंट्री नहीं करेगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो right answer students third number option जो है वो आपके क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, हाँ भाई students, 148 number question, which of the following sequence of development of embryo sac female gametophyte is correct? निम्न में से भ्रूण कोश मादा युग्मकोद्भिद परिवर्धन का सही क्रम है। देखो यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात यह है कि जो एम्ब्रियो सैक है या जो फीमेल गैमेटोफाइट है उसका जो परिवर्धन है या जो सीक्वेंस है वो क्या होगा। तो अपन जानते हैं कि ओव्यूल जो होता है, ओव्यूल में न्यूसेलस प्रेजेंट है और न्यूसेलस के अंदर ही आपके क्या प्रेजेंट होती है, megaspore, megaspore mother cell. Clear है, मेगास्पोर मदर सेल प्रेजेंट होता है। तो मेगास्पोर मदर सेल से ही आगे चल करके क्या बनता है, मेगा स्पोर का क्या होगा, फॉर्मेशन। और यही मेगास्पोर जो है वो एम्ब्रियो सैक का फॉर्मेशन करेगा। मेगास्पोर मदर सेल जो है वो आपके टू एन रहेगा और मेगास्पोर जो है वो आपके क्या रहेगा, एन रहेगा। टेट्राड बनेगा बट उसमें से तीन जो है वो डीजनरेट हो जाएंगे और एक जो है वो आपके एक्टिव रहेगा, फंक्शनल रहेगा और वो फिर आगे चल करके जो है एम्ब्रियो सैक या फीमेल गैमेटोफाइट का क्या करेगा, फॉर्मेशन। तो अब अपन इसमें जो है वो ऑप्शन देखते हैं, क्या न्यूसेलस मेगास्पोर बन रहा है? नहीं, एम्ब्रियो सैक तो बन रहा है बट इससे पहले क्या आएगा, मेगास्पोर मदर सेल आएगी, तो ये स्टेटमेंट अपना रॉन्ग हो जाएगा। न्यूसेलस है, मेगास्पोर मदर सेल है, मेगास्पोर बन रहा है, एम्ब्रियो सैक बन रहा है, तो ये स्टेटमेंट अपना क्या हो गया, राइट हो गया। अब रेस्ट ऑफ जो है आप उसको अगर जज भी नहीं करोगे, ठीक है, तब भी चल जाएगा, क्योंकि सेकंड ऑप्शन अपना जो है वो करेक्ट हो चुका है। तो ये ऑप्शन आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो अपना आंसर क्या जाएगा, सेकंड नंबर जो है वो अपना क्या जाएगा, आंसर जाएगा। क्लियर है। Next 149 number question, identify the ABCD. ABCD को पहचानिए, ठीक है। एनसीईआरटी बेस्ड डायग्राम है ये, ठीक है, एनसीईआरटी के अंदर क्लियरली मेंशन कर रखा है। अगर मैं यहां पे इसको मेंशन करूं तो जो बी है, बी वाला जो पोर्शन है, इसको मैं बोलूंगा फ्यूनिकल। ए जो है ये हो जाएगा आपके हाइलम, सी जो है वो हो जाएगा स्टूडेंट्स माइक्रो पाइल, डी जो है वो आपके हो जाएगा न्यू सेलस। ठीक है, अब इसमें अपने को सीक्वेंस पहचानना है, तो जो ये मैच कर रहा है, जैसे अगर अपन यहाँ पे देखें हाइलम ए है, ठीक है, फ्यूनिकल जो है वो आपके ये हो गया, ठीक है, माइक्रोपाइल जो है वो आपके सी हो गया, और डी जो है वो आपके क्या हो गया, न्यूसेलस हो गया। तो इसका मतलब अपना स्टेटमेंट जो है वो राइट जाएगा ये, और ये जो है वो आपके क्या हो जाएंगे, रॉन्ग हो जाएंगे। देखो अपने को टाइम बचाते हुए चलना है, एग्जाम जो है उसके अंदर अपने को टाइम बचाना है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन ही राइट हो गया, तो अपने को जो रेस्ट ऑफ जो तीन ऑप्शन है वो देखने की जरूरत भी नहीं है। तो यहाँ पे आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। क्लियर है। Next, identify ABCD structure show in above diagram of female gametophyte. मादा युग्मकोद्भिद में एबीसीडी की पहचान करनी है। एनसीईआरटी बेस्ड डायग्राम है स्टूडेंट्स, ध्यान दीजिएगा। यहां पे अगर मैं कहता हूं ये जो सेल है इसको मैं मान रहा हूं जो एनसीईआरटी में मेंशन कर रखा है पोलर न्यूक्लियाई, क्या होगा स्टूडेंट्स, ये पोलर न्यूक्लियाई, और जो सी है वो इंडिकेट करेगा किसको, सेंट्रल सेल को। तो अब इसके अंदर मैं एक बार दो जो है वो लेके चल रहा हूं यहाँ पे पॉइंट, और उसके बेसिस पे यहाँ पे मैं ऑप्शन देख रहा हूं। सिनर्जिड मैं यहाँ पे बी देख रहा हूं। देखो पोलर न्यूक्लियाई क्या इसके अंदर है, क्या रेस्ट ऑफ ऑप्शन के अंदर जो है पोलर न्यूक्लियाई होगा, नहीं है, ठीक है। इसके अंदर भी पोलर न्यूक्लियाई नहीं होगा, इसके अंदर भी पोलर न्यूक्लियाई नहीं है, बट फर्स्ट ऑप्शन जो है पोलर न्यूक्लियाई है। और भी देख लेते हैं, ए जो है तो ए क्या हो जाएगा आपके साइनर्जिड सेल हो जाएगा, ठीक है। बी पोलर न्यूक्लियाई हो जाएगा, सी क्या हो जाएगा, सेंट्रल सेल हो जाएगा। और एंटीपोडल सेल किसको डिनोट करेगा, डी को क्या कर रहा है, डिनोट कर रहा है। तो इसका मतलब अपना आंसर क्या राइट हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Next, in embryo sac the central cell have, भ्रूण कोश में केंद्रकीय कोशिका रखती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। अब यहां पे अगर अपन कहें, एक जैसे डायग्राम बना लेते हैं और उस डायग्राम में अगर अपन देखें तो यहां पे अपन जानते हैं इस तरीके से स्ट्रक्चर हो गया और इस तरीके से अपने को ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई देता है। तो ये वाला जो साइड है चैलेजल, चैलेजल एंड हो गया, और ये वाला जो है वो हो गया माइक्रो One second, micropyle end. Clear है? अब इसमें सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है, देखो ऑप्शन देखेंगे अपन, पहले अपन कॉन्सेप्ट समझते हैं, इसमें बहुत जरूरी है ये, ठीक है। तो यहां पे आप देखिएगा कि जो एम्ब्रियो सैक है, ठीक है, ये एम्ब्रियो सैक के अंदर जो ये वाला पोर्शन है, ठीक है, इसके अंदर ये जो है इनको अपन क्या बोलते हैं, पोलर न्यूक्लियाई। और ये पोलर न्यूक्लियाई जो होते हैं वो N plus N stage में क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं बिफोर फर्टिलाइजेशन। बट जब फर्टिलाइजेशन होने की बारी होती है तो उससे पहले पहले जो है वो आपके क्या होते हैं, ये टू एन कंडीशन में क्या हो जाते हैं, कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो इस स्टेज में अगर अपन इसका प्लोइडी कंडीशन देखें तो नो डाउट डिप्लॉइड तो होगा, बट वो किस फॉर्म में प्रेजेंट रहेगा, एन प्लस एन। तो अपना ऑप्शन जो है वो कौन सा राइट हो जाएगा, फर्स्ट, सेकंड नहीं होगा, थर्ड नहीं होगा और फोर्थ भी नहीं होगा। तो अपना राइट आंसर किसको जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन को क्या होगा, राइट जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Next, the largest cell in embryo sac is, भ्रूण कोश में सबसे बड़ी कोशिका होती है। एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है स्टूडेंट्स। क्या एग सेल होगी? नहीं। एंटीपोडल सेल नहीं होगा, सिनर्जिड सेल नहीं होगा। तो जो सेंट्रल सेल है या जो केंद्रकीय कोशिका है वो सबसे क्या होगी, लार्जेस्ट सेल रहेगी। फिर उसके बाद में कौन सा होगा, एग सेल होगा। क्लियर है? तो यहां पे अपना राइट आंसर जाएगा फोर्थ नंबर को। Okay, next, embryo sac is monosporic when it develop from, भ्रूण कोश एकल बीजाणु द्वारा विकसित होता है अगर। देखो इसमें चार स्टेटमेंट दे रखे हैं। One of the four megaspore of a megaspore mother cell, second option है three megaspore of a megaspore tetrad, third option है two megaspore form by megaspore mother cell, megaspore mother cell, और फोर्थ ऑप्शन है all megaspore form by megaspore mother cell. अब यहां पे सबसे बड़ी बात क्या है, एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि जो एम्ब्रियो सैक होता है, ठीक है, वो मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट क्या करता है, शो करता है। इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग ये है कि जो मेगास्पोर बनते हैं, नो डाउट फोर मेगास्पोर बनेंगे, और ये किससे बनेंगे? सिंगल मेगास्पोर मदर सेल से। याद रखना इस चीज को, सिंगल मेगास्पोर। और ये लीनियर फॉर्म में क्या होते हैं? अरेंज होते हैं। अब क्या होगा कि इसके अंदर एक जो मेगास्पोर है एक्टिव रहेगा, फंक्शनल रहेगा, और जो रेस्ट ऑफ थ्री मेगास्पोर है वो क्या हो जाएंगे? डीजनरेट हो जाएंगे। तो माइक्रोपाइल की तरफ जो थ्री मेगास्पोर है वो तो क्या हो जाएंगे? डीजनरेट हो जाएंगे, और जो चैलेजल एंड की तरफ है वो आपके क्या हो जाएंगे? एक्टिव या फंक्शनल रहेगा। अब ये जो मेगास्पोर है यही मेगास्पोर आगे चल करके जो है वो आपके किसका फॉर्मेशन करेगा? एम्ब्रियो सैक का क्या करेगा स्टूडेंट्स? फॉर्मेशन करेगा। तो इसको अपन क्या बोलेंगे? एम्ब्रियो सैक, या फिर इसको अपन फीमेल गैमेटोफाइट भी बोल सकते हैं। तो यहां पे इस टाइप के डेवलपमेंट को जिसके अंदर ओनली वन मेगास्पोर फंक्शनल रहता है और रेस्ट ऑफ थ्री मेगास्पोर क्या हो जाती है? डीजनरेट हो जाता है, उसको अपन क्या बोलते हैं? Monosporic development. तो अब यहां पे आप स्टेटमेंट देखिएगा, one of the four megaspore of a megaspore mother cell, तो इसका क्या हो जाएगा answer? First. Second, third, fourth को भी देखते हैं। थ्री मेगास्पोर नहीं, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अगर अपन बात करें तो ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, फोर्थ नंबर ऑप्शन भी जो है वो नहीं होगा। इसका मतलब इसका जो राइट आंसर जाएगा वो कौन सा जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन क्या रहेगा? राइट रहेगा। Next, give the ploidy level of the nucellus megaspore mother cell megaspore female gametophyte. बीजांडकाय, गुरु बीजाणु, मातृ कोशिका, गुरु बीजाणु और मादा युग्मकोद्भिद की गुणिता क्या होती है, या इसके अंदर क्या अपने को जो है वो ऑप्शन देखना है। तो यहां पे अपन जानते हैं न्यूसेलस जो है वो टू एन होता है, सही बात है। मेगास्पोर मदर सेल जो होता है वो न्यूसेलस के अंदर जो बन रहा है वो आपके क्या होगा? एन होगा या टू एन होगा, वो टू एन होगा। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट ऑप्शन गलत हो गया यहाँ पे। फिर उसके बाद सेकंड देखते हैं, टू एन होगा क्या? Nucellus, yes. Megaspore mother cell two N होगी क्या? सही बात है। मेगास्पोर क्या होगा? एन हो जाएगा, क्योंकि वो मियोसिस के थ्रू बन रहा है। मेगास्पोर मदर सेल के अंदर क्या हो रहा है? मियोसिस हो रहा है, और उसी से क्या बन रहा है? मेगास्पोर का क्या हो रहा है? फॉर्मेशन हो रहा है। एन जो है फीमेल गैमेटोफाइट, हाँ अर्ली स्टेज में आप याद रखना यहाँ पे ओनली फीमेल गैमेटोफाइट एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है, ठीक है। जो फीमेल गैमेटोफाइट है वो एन है, है ना। तो यहाँ पे जो ऑप्शन अपना जाएगा वो किसको जाएगा? सेकंड ऑप्शन जाएगा। थर्ड ऑप्शन भी नहीं होगा, फोर्थ ऑप्शन भी नहीं होगा इसके अंदर। तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। Next, Cleistogamous flower is not part of cross pollination. उन्मील्य पुष्प परागण का भाग नहीं है, पर परागण का भाग नहीं है, ठीक है। तो यहां पे आप देखिएगा, जैसे एनसीईआरटी डायग्राम के अंदर मेंशन कर रखा है कि जो क्लिस्टोगेमस फ्लावर होते हैं या उन्मील्य पुष्प जो होते हैं वो भूमिगत होते हैं, अंडरग्राउंड होते हैं, सोइल में प्रेजेंट होते हैं। तो उनके अंदर नो डाउट मेल और फीमेल स्ट्रक्चर तो प्रेजेंट रहेगा, बट वो कभी भी ओपन नहीं होंगे, ऑलवेज क्या रहेंगे, क्लोज रहेंगे। तो अब इसमें अपन ऑप्शन देख लेते हैं, एनसीईआरटी में क्लियरली स्टेटमेंट दे रखा है उसी के बेसिस पे, because they have no nectar, तो ये स्टेटमेंट जो है वो इसके रिगार्डिंग में रॉन्ग हो जाएगा। ऐसा कहीं नहीं है कि भाई नेक्टर होना तो वो दोनों कंडीशन में हो सकता है, वो सेल्फ पॉलिनेशन के कंडीशन में भी हो सकता है और वो क्रॉस पॉलिनेशन के कंडीशन में भी हो सकता है, तो ये स्टेटमेंट नहीं होगा। बिकॉज दे रिमेन क्लोज्ड, तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके राइट हो जाएगा। और ऑप्शन भी देख लेते हैं, because they small in size, तो स्मॉल इन साइज जो है वो आपके सेल्फ पॉलिनेशन के अंदर भी होता है, जैसे वीट है तो वीट के अंदर स्मॉल साइज के फ्लावर होते हैं, और क्रॉस पॉलिनेशन के अंदर भी जो है वो आपके स्मॉल साइज के फ्लावर जो है वो देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी जो है वो रॉन्ग हो जाएगा। Because they not produce fragrant, तो ऐसा भी नहीं है कि ऐसा जरूरी नहीं है कि हर एक जो क्रॉस पॉलिनेशन कर रहा है वो फ्रेग्रेंट प्रोड्यूस करे ही करे, नहीं भी कर सकता है वो आपके, ठीक है ना। तो ये स्टेटमेंट भी जो है वो आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। इसका मतलब अपना आंसर क्या जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके, राइट हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट एनसीईआरटी बेस्ड डायग्राम है, इंपॉर्टेंट जो है वो आपके डायग्राम है ये, ठीक है। The given figure show which type of flower A and B in Commelina plant. Commelina पादप में जो ए और बी है उसको अपने को पहचानना है, ठीक है। तो जैसे एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है, इस ए को जो है वो अपन क्या बोलते हैं, क्लिस्टोगेमस फ्लावर। क्या बोलेंगे, क्लिस्टोगेमस फ्लावर, क्लिस्टोगेमस फ्लावर बोलेंगे। और इसको क्या बोलेंगे स्टूडेंट्स, चेस्मोगेमस। क्या बोलेंगे, चेस्मोगेमस बोलेंगे। तो अब इसके अंदर जो अपने को ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, तो वो अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बट अगर अपन अदर देखें जैसे न्यूट्रल है, तो न्यूट्रल का मीनिंग क्या होता है स्टूडेंट्स, जिसके अंदर मेल और फीमेल दोनों स्ट्रक्चर क्या हो, एब्सेंट हो, तो ये ऑप्शन अपना नहीं होगा इसके रिस्पेक्ट में। स्टेमिनेटेड, क्योंकि अब ये बाइसेक्सुअल है, क्लिस्टोगेमस जो है वो आपके क्या होता है, बाइसेक्सुअल होता है, ठीक है, तो ये स्टेमिनेटेड भी नहीं होगा। सेकंड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन ये मैच नहीं कर रहा है, इसलिए ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। और फोर्थ ऑप्शन भी मैच नहीं कर रहा है, तो वो क्या हो जाएगा, रॉन्ग। तो अपना राइट जो आंसर है वो क्या जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या होगा, राइट रहेगा। अब आपको मैं एक थोड़ा सा इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा बता देता हूं, एनसीईआरटी के अंदर मेंशन कर रखा है क्लिस्टोगेमस फ्लावर और चेस्मोगेमस जो फ्लावर है उनके अंदर जो एग्जाम्पल्स है, नो डाउट एक एग्जाम्पल तो अपने सामने है कॉमेलिना, बट इसके अलावा दो एग्जाम्पल और दे रखे हैं। एक तो दे रखा है कौन सा, ऑक्जेलिस, और एक दे रखा है स्टूडेंट्स वायोला। दो एग्जाम्पल और है जिनके अंदर क्लिस्टोगेमस और चेस्मोगेमस क्या देखने को मिलती है, कंडीशन देखने को मिलता है। तो अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Next, which of the following is false statement, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? Wind pollination is quite common in grasses, NCERT में क्लियरली मेंशन कर रखा है ग्रासेस के अंदर जो है वो कॉमनली कौन सा पॉलिनेशन होता है, विंड के थ्रू होता है, सही बात है। Hydrophily is limited to about 30 genera mostly in monocot, जल परागण 30 वंशों तक सीमित जो मुख्यतः एक बीजपत्री में उपस्थित, ये भी एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है, सही बात है। Cleistogamy show assured seed set, अउन्मील्य परागण पुष्प सुनिश्चित बीज, बीज प्रदर्शित करते हैं। तो ये स्टेटमेंट जो है, ये भी स्टेटमेंट क्या होगा, राइट हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि यहाँ पे अंडरग्राउंड है, सोइल में प्रेजेंट है और नो डाउट वो ओपन नहीं हो रहे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उनके अंदर मेल और फीमेल स्ट्रक्चर एब्सेंट है, उनमें well developed male and female structure जो है वो देखने को मिलेगा, पॉलिनेशन भी होगा और 100% जो है वो आपके, अब क्लाइमेटिक कंडीशन कभी कभार फेवरेबल नहीं हो वो एक अलग मैटर है, बट नॉर्मली जो है वो 100% जो है वो आपके क्या होगा, अश्योर्ड सीड सेट देखने को मिलेगा। तो ये स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। चेस्मोगेमस फ्लावर्स नेवर ओपन, तो चेस्मोगेमस फ्लावर जैसे एनसीईआरटी में मेंशन भी कर रखा है, चेस्मोगेमस फ्लावर्स क्या होते हैं, ओपन होते हैं। तो ये स्टेटमेंट इसके रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे which of the following is false statement तो पूछा है, तो अपना राइट आंसर जाएगा किसको, फोर्थ नंबर को क्या होगा, राइट आंसर जाएगा। Next, in tap grass Vallisneria, Vallisneria में एनसीईआरटी बेस्ड स्ट्रक्चर है, the female flower reach the surface of water by long stalk and female flower pollen grain are released on the water surface. सही बात है ये। मोनोशियस कंडीशन can seen, अब देखो मोनोशियस का मीनिंग क्या होता है, मोनोशियस का मीनिंग ये होता है बाइसेक्सुअल कंडीशन।
ठीक है ना। मोनोशियस का मीनिंग क्या होगा? बाइसेक्सुअल कंडीशन है। बट यहाँ पे ये कैसा होगा? डायोशियस कंडीशन शो करेगा, मतलब यूनिसेक्सुअल कंडीशन देखने को मिलेगा, क्योंकि मेल और फीमेल स्ट्रक्चर क्या होगी आपके? सेपरेट रहेगा। तो ये स्टेटमेंट जो है वो अपना क्या हो गया यहाँ पे? रॉन्ग हो गया। Pollen grain are actively carried by water current. देखो यहाँ पे एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है एक्टिवली नहीं होता है स्टूडेंट्स, कैसा होता है? पैसिवली। कैसा रहेगा? पैसिवली, पैसिव रहेगा। अब एक्टिव दे रखा है तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। The female flower remain submerged in water, नहीं, फीमेल फ्लावर जो होता है वो बिल्कुल ऊपर वाटर सरफेस पे आ जाता है, तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। तो ये अपना जो 158 का जो आंसर रहेगा वो आंसर रहेगा फर्स्ट ऑप्शन रहेगा, ठीक है। Next, which of the following plant have insect pollination? NCERT में क्लियरली मेंशन कर रखा है निम्न में से कौन से पादप में कीटों द्वारा परागण होता है? जोस्टेरा, वेलिस्नेरिया, सही बात है, जोस्टेरा के अंदर वेलिस्नेरिया फ्रेश वाटर में प्रेजेंट होता है और जोस्टेरा जो होता है वो मैराइन वाटर में प्रेजेंट होता है, ये वाटर सरफेस पे और ये अंडर वाटर प्रेजेंट होता है। हाइड्रिला कोमेलिना, ठीक है, हाइड्रिला होगा वाटर के थ्रू जो है पॉलिनेशन, बट कोमेलिना जो है वो मैच नहीं कर रहा है इसके अंदर, ठीक है ना, क्योंकि कोमेलिना के अंदर तो सोइल में प्रेजेंट होता है तो उसमें इंसेक्ट का तो कोई लॉजिक ही नहीं है वहां पे, है ना। तो ये भी स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। एमोर्फोफेलस एंड युक्का, एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि जैसे युक्का की बात करें, यहाँ पे स्टूडेंट्स युक्का की बात करें तो युक्का में एक इंसेक्ट होता है जिसका नाम है प्रोनूबा मॉथ, प्रोनूबा मॉथ होता है, मतलब ये एक इंसेक्ट है, इसके थ्रू क्या होता है, इसके अंदर पॉलिनेशन होता है। अमोर्फोफिलस जो सबसे लार्जेस्ट फ्लावर के अंदर कंसीडर किया जाता है अकॉर्डिंग एनसीईआरटी स्टेटमेंट, 6 फीट का जो होता है उसके अंदर भी इंसेक्ट के थ्रू क्या होता है, पॉलिनेशन होता है। तो ये स्टेटमेंट अपना राइट जाएगा, इंसेक्ट पॉलिनेशन। शुगर के अंदर एयर के थ्रू होता है, पाइनस के अंदर भी एयर के थ्रू होता है, एयर पॉलिनेशन होता है, तो ये स्टेटमेंट भी अपना रॉन्ग हो जाएगा। तो अपना आंसर क्या जाएगा स्टूडेंट्स, थर्ड नंबर जो ऑप्शन है वो आपके क्या होगा, राइट हो जाएगा। Next 160 number question, in plant continuous autogamy produce, स्वयुग्मन की निरंतरता पादप में उत्पन्न करती है। देखो एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है जो ऑटोगेमी होता है वो सेल्फ पॉलिनेशन के अंदर आता है, बट ऑटोगेमी के अंदर क्या होता है आपके, इस चीज को आप ध्यान दें स्टूडेंट्स कि एक ही फ्लावर के अंदर जो है वो मेल और फीमेल स्ट्रक्चर क्या होती है, प्रेजेंट होती है। तो इसका मीनिंग क्या हुआ, अब एक ही फ्लावर के अंदर जो है वो मेल और फीमेल स्ट्रक्चर जो है प्रेजेंट है, तो उसमें आपको क्या इसके अकॉर्डिंग स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग क्या जो है वो देखने को मिलेगा, क्या न्यू वेराइटी देखने को मिलेगा, नहीं। क्या बेटर प्रोजेनी देखने को मिलेगा, नहीं देखने को मिलेगा।
बट इनब्रीडिंग डिप्रेशन जो है वो आपको उसके अंदर क्या होगा, देखने को मिलेगा, या अंतः प्रजनन अवसाद, क्योंकि सेल्फ पॉलिनेशन हो रहा है तो सेल्फ पॉलिनेशन होने से क्या वहां पे न्यू वैरायटी बनेगा क्या? नहीं, न्यू वैरायटी का फॉर्मेशन नहीं होगा। और इंप्रूव द प्लांट वैरायटी ये भी नहीं होगा। तो अपना जो स्टेटमेंट जो राइट रहेगा या जो ऑप्शन राइट रहेगा वो आपके क्या हो जाएगा, थर्ड नंबर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Next, in self incompatibility regulate by, स्व असामंजस्य नियंत्रित होता है। बहुत ही अच्छा और जो है वो कॉन्सेप्ट बेस्ड जो है वो आपके स्टूडेंट ये क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बेस्ड है। एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है दो पॉइंट, कॉम्पेटिबल और इनकॉम्पेटिबल। मतलब जो प्लांट है और प्लांट के अंदर आपके जो मेल और फीमेल स्ट्रक्चर, और स्पेशली जो है वो अगर अपन कहें कि चाहे वो मेल की बात करें चाहे फीमेल स्ट्रक्चर की बात करें, तो उनके अंदर ये कैपेसिटी है कि वो ये सेलेक्ट करते हैं कि कौन सा जो फ्लावर का जो या प्लांट का जो है पोलन ग्रेन लेना चाहिए या उसका जर्मिनेशन आगे फर्दर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कॉम्पेटिबल का मीनिंग क्या होता है, देखो यहां पे अगर मैं बात करूं कॉम्पेटिबल, कॉम्पेटिबल का मीनिंग क्या हुआ स्टूडेंट्स के जो है वो इजीली जो है वो पोलन ग्रेन क्या हो रहा है वहां पे जर्मिनेट हो रहा है। और इनकॉम्पेटिबल का मीनिंग क्या होता है कि वहां पे चाहे वो आपके अगर अपन बात करें बाइसेक्सुअल की बात करें या अगर अपन बात करें कि सेम प्लांट पे जो है वो अलग अलग फ्लावर भी देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो उस केस में आपके स्पेशली जो इनकॉम्पेटिबल का जो है वर्ड टर्म जो है आपके काम में आएगा। तो सेल्फ इनकॉम्पेबिलिटी का मीनिंग क्या हुआ कि ये ये चेक करेगा या जज करेगा कि पोलन ग्रेन का जर्मिनेशन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि ये कैसा मैकेनिज्म है या किस तरीके से रेगुलेट किया जाता है। ये जेनेटिकली क्या होता है, रेगुलेट किया जाता है, मतलब आनुवांशिकी रूप से इसको क्या किया जाता है, नियंत्रित किया जाता है। तो अपना ऑप्शन जो है वो जाएगा किसको, फर्स्ट ऑप्शन जाएगा। रेस्ट ऑफ फिजियोलॉजिकल नहीं होगा, मॉर्फोलॉजिकल नहीं होगा। अब जेनेटिकली तो होगा बट फिजियोलॉजिकल इसमें ऐड कर रखा है, तो ये ऑप्शन अपना क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो इसका मतलब अपना जो आंसर जाएगा वो कौन सा होगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टूडेंट्स 162, 162 नंबर क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है। आप इसको उम्मीद है आपने इसको अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा और राइट किया होगा, ठीक है। तो यहां पे आप देखिएगा, consider the genetic basis of a self incompatibility, है ना, स्व असामंजस्य के आनुवांशिकी आधार पर अपने को यहां पे कुछ डायग्रामेटिकली दे रखा है। यहां पे ये बोल रखा है कि जो मेल प्लांट है उस मेल प्लांट के अंदर अगर अपन देखें एक पोलन ग्रेन है जिसको अपन पोलन यहाँ पे मैं लिख देता हूं परागकण, ठीक है, ये एक परागकण हो गया। ये सेम जो है वो आपके स्पीसीज की अगर अपन बात करें तो सेम स्पीसीज तो है, बट अगर अपन बात करें तो दूसरे मतलब प्लांट से जो है वो आपके क्या हो रहा है, बाय एयर के थ्रू या वाटर के थ्रू या इंसेक्ट के थ्रू आ रहा है, सेम स्पीसीज का है। तो ये आपके क्या हो गया, ये भी पोलन हो गया। तो यहाँ पे दो टाइप के आपको क्या देखने को मिल रहे हैं, पोलन देखने को मिल रहे हैं। और फीमेल प्लांट के रिस्पेक्ट में बोला गया है एस वन और एस टू बोला गया है। तो सेल्फ इनकॉम्पेबिलिटी के लिए अपने को यहाँ पे चेक करना है कि इसमें से किसके अंदर पोलन ग्रेन के अंदर जर्मिनेशन या परागकण के अंदर जो है वो पराग नलिका का निर्माण होगा कि नहीं होगा, ये चेक करना है अपने को। तो अब देखिएगा आप, ये एस वन यहाँ पे आया स्टिग्मा पे, ध्यान दीजिएगा स्टिग्मा पे आया, ठीक है। अब ये स्टिग्मा पे आया तो इसने क्या किया, क्या ये सेल्फ इनकॉम्पेबिलिटी का एग्जांपल है? यस। तो क्या ये जर्मिनेट करना चाहिए? कि अभी अपन ने बात कहा है कि जेनेटिकली रेगुलेट होता है, तो क्या ये जर्मिनेट करना चाहिए? जर्मिनेट नहीं करेगा, it means pollen tube का फॉर्मेशन नहीं होगा। इसके अंदर जो है पोलन ट्यूब का क्या होगा, फॉर्मेशन हो जाएगा, लेकिन अब इसमें ये ऑप्शन अपना क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। इसके अंदर इसको भी सही बात है, एस वन जर्मिनेट नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे एस टू के अंदर भी पोलन ट्यूब का जो है फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, तो ये अपना स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, मतलब जो सेकंड ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड जो है वो थर्ड आपके कौन सा हो जाएगा, ये यहाँ पे जो है वो पोलन ट्यूब का फॉर्मेशन नहीं होगा। अकॉर्डिंग अगर अपन बात करें सेल्फ पॉलिनेशन इनकॉम्पेबिलिटी के बेसिस पे बात करें और यहाँ पे भी ये नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये जो है अपना स्टेटमेंट जो है ऑप्शन क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। बट यहाँ पे आप देखिएगा एस वन एस वन सही बात है, इसके अंदर नहीं होना चाहिए, बट इसके अंदर क्या हो रहा है आपके पोलन ट्यूब का क्या हो रहा है फॉर्मेशन, सेम स्पीसीज है बट किसी भी रीजन से जो है वो आपके पोलन ग्रेन जो है वो अदर फ्लावर से निकल करके जो है, चाहे वो एयर के थ्रू हो, वाटर के थ्रू हो, चाहे वो इंसेक्ट के थ्रू जो हो, वो स्टिग्मा पे क्या किए हैं, ट्रांसफर हुए, तो इससे क्या होगा, पोलन ट्यूब का क्या होगा, जर्मिनेशन होगा। तो इसलिए अपना ऑप्शन जो है वो राइट जाएगा, कौन सा, फोर्थ नंबर ऑप्शन क्या होगा, राइट जाएगा। स्टूडेंट आप इसको एक बार वापस से समझ लें, बहुत ही कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पे डायग्रामेटिकली जो है वो दे रखा है और ये एनसीईआरटी में मेंशन कर रखा है सेल्फ इनकॉम्पेबिलिटी। तो सेल्फ इनकॉम्पेबिलिटी का मीनिंग क्या होता है स्टूडेंट्स? मीनिंग ये होता है कि जो सेम फ्लावर है उसके जो पोलन ग्रेन है वो स्टिग्मा पे ट्रांसफर तो हो गए, बट वो पोलन ट्यूब का फॉर्मेशन नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो जेनेटिकली रेगुलेट हो रहे हैं। हाँ, सेम स्पीसीज और कहीं दूसरी जगह से जो है वो आपके या दूसरे एरिया से जो है वो आपके या आसपास के एरिया से जो है पोलन ग्रेन आ रहे हैं, तो वो आपके क्या करेंगे, ट्रांसफर होंगे और साथ साथ पोलन ट्यूब का भी क्या करेंगे, फॉर्मेशन करेंगे। तो इस बेसिस पे जो है ऑप्शन जो है वो आपके क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Okay students, next Which of the following statement is incorrect? निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? Double fertilization is characteristics of angiosperm, ठीक है, यस सही बात है। डबल फर्टिलाइजेशन जो है वो एंजियोस्पर्म का कैरेक्टरिस्टिक्स है, ट्रिपल फ्यूजन भी देखने को मिलता है उसके अंदर। Artificial hybridization is one of the major approaches of crop improvement programme, सही बात है। तो जो आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन होता है, जैसे एनसीईआरटी में मेंशन भी कर रखा है कि जो आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन होता है वो कहीं ना कहीं इस चीज के लिए होता है जिससे ज्यादा से ज्यादा मोर सुपीरियर वेराइटी का क्या हो सके, फॉर्मेशन हो सके। तो इसलिए उनके अंदर जो है वो आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू अपन क्रॉप इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी आपके क्या है, राइट है। थर्ड है PEN, primary endosperm nucleus develop into the endosperm, ये भी सही बात है। प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस से क्या बनता है, एंडोस्पर्म का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। बट जिम्नोस्पर्म, यहाँ पे करेक्शन कर देता हूं स्टूडेंट, जिम्नो आएगा, जिम्नोस्पर्म एंडोस्पर्म is 3N, नहीं ऐसा नहीं होता है। जिम्नोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म होता है वो कैसा होता है, हैप्लोइड होता है, और बिफोर फर्टिलाइजेशन ही जो है उसका क्या हो जाता है, फॉर्मेशन हो जाता है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट के रेस्पेक्ट में इसका जो ऑप्शन आएगा वो ऑप्शन क्या जाएगा, फोर्थ नंबर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, next, Vallisneria and Hydrilla grow in fresh water, ये स्टेटमेंट्स है, एनसीईआरटी बेस्ड है ये स्टेटमेंट्स, तो अपन इसको देखते हैं। वेलिसनेरिया और Hydrilla grow in fresh water, सही बात है। Water hyacinth and water lily show water pollination, नहीं होगा ये, इनके अंदर वाटर के थ्रू नहीं होता, किसके थ्रू होता है स्टूडेंट्स, इंसेक्ट के थ्रू होता है। किसके थ्रू होता है, इंसेक्ट के थ्रू होता है। Third, majority of flowering plants use a range of animals as pollinating agent, सही बात है, क्योंकि एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि जो पोलिनेशन होता है और क्रॉस पोलिनेशन जो होता है उसमें फर्स्ट नंबर आता है आपके किसका, इंसेक्ट का आता है, मतलब एनिमल्स के थ्रू होता है, है ना, एंटेमोफिली। और सेकंड नंबर आता है किसका, आपके एयर के थ्रू होता है। और थर्ड नंबर किसका आता है, आपके वाटर के थ्रू देखने को मिलता है। तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Zostera pollen grain is long ribbon like structure underground, मतलब या अंडर वाटर जो है वो आपके क्या होता है, यहाँ पे पॉलिनेशन देखने को मिलता है, सबमर्ज्ड होते हैं। तो उनके अंदर जो पोलन ग्रेन होते हैं वो कैसे होते हैं, रिबन लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। कैसे होते हैं स्टूडेंट्स, रिबन लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या जाएगा, राइट जाएगा। अब ये क्या कह रहा है, how many statement is true, तो अपना फर्स्ट स्टेटमेंट राइट है, सेकंड स्टेटमेंट जो है वो रॉन्ग हो गया, थर्ड स्टेटमेंट राइट है, फोर्थ नंबर स्टेटमेंट भी क्या है, राइट है। तो अपना आंसर क्या जाएगा, थ्री आ जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। ठीक है, okay, next, Which statement true about outbreeding device? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आउटब्रीडिंग डिवाइस या बहि प्रजनन युक्तियों से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? पहले अपन स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं, फिर अपन इस पे आंसर पे देखेंगे। Majority of flowering plants produce unisexual flower, it encourage self pollination and discourage the cross pollination, this is the mechanism and prevents self pollination. More than one statement are correct. देखो अभी जैसे अपन बात कर रहे थे कि जो प्लांट्स है उनके अंदर no doubt bisexual flower maximumly क्या होते हैं आपके देखने को मिलते हैं, है ना, मतलब ज्यादातर जो है बाइसेक्सुअल कंडीशन देखने को मिलता है। फिर भी उनके अंदर जो नेचर प्रमोट करता है वो नेचर प्रमोट करता है क्या, क्रॉस पॉलिनेशन को क्या करता है, प्रमोट करता है, चाहे वो एयर के थ्रू हो, चाहे वो वाटर के थ्रू हो, चाहे वो आपके इंसेक्ट्स के थ्रू हो, ठीक है। तो आउटब्रीडिंग डिवाइस जो होता है वो एक ऐसा मैकेनिज्म आप मान सकते हो कि जिसमें आप कहीं ना कहीं ये देख रहे हो कि जो सेल्फ पॉलिनेशन है उसको तो क्या किया जाएगा, डिस्करेज या कम किया जाएगा, और क्रॉस पॉलिनेशन को जो है वो आपके क्या किया जाएगा, इंक्रीज किया जाएगा, मतलब बढ़ावा दिया जाएगा, जिससे ज्यादा से ज्यादा क्या देखने को मिले अपने को, न्यू वेराइटी जो है वो देखने को मिले। तो अगर मैं कहता हूं यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है majority of flowering plants produce unisexual flower, तो अगर यूनिसेक्सुअल फ्लावर है तो आउटब्रीडिंग डिवाइस की रिक्वायरमेंट ही कहां हुई? आई बात समझे? बाइसेक्सुअल होता तो आउटब्रीडिंग डिवाइस की क्या होती, रिक्वायरमेंट होती। तो ये ऑप्शन अपना क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, ठीक है। Second, it encourage self pollination and discourage the cross pollination, नहीं ऐसा नहीं होता, ये सेल्फ पॉलिनेशन को डिस्करेज करता है और क्रॉस पॉलिनेशन को क्या करता है, एनकरेज करता है। तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। Third number statement, this is a mechanism and prevent self pollination, तो ये अपना स्टेटमेंट क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, राइट हो जाएगा। ये एक मैकेनिज्म है, है ना, और बिल्कुल परफेक्ट मैकेनिज्म है जिसमें क्या होता है कि जो सेल्फ पॉलिनेशन होते हैं उसके चांसेस हो जाते हैं कम, और क्रॉस पॉलिनेशन या पर परागण की जो चांसेस होती है वो क्या हो जाते हैं, ज्यादा हो जाते हैं। और इसमें डिफरेंट टाइप ऑफ क्या करते हैं, प्रोटीन्स क्या करते हैं, काम में लिए जाते हैं, ठीक है। तो अपना आंसर क्या जाएगा, थर्ड नंबर जो स्टेटमेंट है वो क्या हो जाएगा आपके, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, हाँ स्टूडेंट्स 166 नंबर क्वेश्चन। अब इसमें कुछ स्टेटमेंट्स दे रखे हैं। Pollen tube grow through the tissue of the stigma and style, pollen pistil interaction is a dynamic process, Incompatibility pollination to get desired hybrid, many insect may consume pollen और the nectar without bringing about pollination. अब इनके अंदर ये पूछा जा रहा है कि इनमें से कितने स्टेटमेंट जो है वो पोलन पिस्टल इंटरेक्शन के रिगार्डिंग में सही है, मतलब पोलन पिस्टल से कितने रिलेटेड स्टेटमेंट है। तो pollen tube grow through the tissue of the stigma and style, सही बात है। कैसे? अगर अपन यहाँ पे देखें, जैसे ये स्टिग्मा स्ट्रक्चर हो गया और यहाँ पे क्या ट्रांसफर होगा, पोलन ग्रेन लैंड कर रहा है, पोलिनेशन हो रहा है। तो यहीं से जो है वो आपके क्या होगा, पोलन ट्यूब का क्या होगा, जर्मिनेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पोलन ट्यूब का जर्मिनेशन हो जाएगा। तो स्टिग्मा स्टाइल से होते हुए जो है वो आपके क्या होगा, पोलन ट्यूब का जर्मिनेशन होगा। तो सही बात है। Pollen pistil interaction is a dynamic process, तो डायनेमिक प्रोसेस है, इसका मीनिंग क्या हुआ कि ये जो पोलन ट्यूब है वो टुवर्ड ओव्यूल की तरफ ही या ओव्यूल की तरफ ही आपके क्या हो रही है, ट्रांसफर हो रही है, जा रही है। तो यहाँ पे जो है केमिकल, कुछ केमिकल्स जो होंगे वो केमिकल्स क्या करेंगे, केमिकल इंटरेक्शन, केमिकल इंटरेक्शन होगा इनके अंदर। सही बात है ये statement. Incompatible pollination to get desired hybrid, yes. तो सेल्फ पॉलिनेशन को क्या करना, कम करना, और क्रॉस पॉलिनेशन को क्या करना, बढ़ाना, जिससे डिजायर्ड कैरेक्टर्स आ सके। Fourth number, many insect may consume pollen और the nectar without bringing about pollination. देखो ये स्टेटमेंट वैसे तो सही है लेकिन पोलन पिस्टल के रिगार्डिंग में सही नहीं है, तो ये स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, पोलन पिस्टल इंटरेक्शन। तो अपने वन टू थ्री, तो यहाँ पे थ्री जो है वो आपके क्या हो जाएगा, राइट स्टेटमेंट, मतलब राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, next, next is which of the following statement is false. निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? ठीक है, mostly zygote divided only after certain amount of endosperm, angiospermic endosperm is mostly 3n while the gymnospermic is n. The primary endosperm nucleus undergoes successively nuclear division to give rise to free nuclei. और फोर्थ ऑप्शन है monoecious plant have unisexual flower. देखो mostly zygote divided only after certain amount of endosperm is formed. NCERT का स्टेटमेंट है कि जब आपके पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट जो होता है उसमें जो जाइगोट है, ठीक है, वो जाइगोट डिवाइड तो होगा बट कुछ अमाउंट में एंडोस्पर्म बनने के बाद में होगा, जिससे डेवलपिंग एम्ब्रियो को क्या दिया जा सके, न्यूट्रिशन दिया जा सके। तो ये स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। एंजियोस्पर्मिक एंडोस्पर्म is mostly three N होता है, वाइल जिम्नोस्पर्मिक एन, ये भी राइट स्टेटमेंट है। Third, the primary endosperm nucleus undergoes successively nuclear division to give rise to free nuclei. NCERT में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि जो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है, और ये बेसिकली किसमें देखने को मिलता है, जो कोकोनट होता है, और कोकोनट के अंदर जो लिक्विड पार्ट जो होता है उसके अंदर फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म देखने को मिलता है। तो ये भी स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बट जो monoecious plant have unisexual flower, तो ये स्टेटमेंट अपना क्या हो जाएगा स्टूडेंट, रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि मोनोशियस प्लांट जो होते हैं वो बाइसेक्सुअल फ्लावर रखते हैं। तो अपना ऑप्शन क्या आ जाएगा, फोर्थ नंबर राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, अब इसमें आपको डायग्राम दे रखा है, एनसीईआरटी बेस दे रखा है पूरा का पूरा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पहले इसको लेबलिंग कर देता हूँ क्योंकि एनसीईआरटी में क्लियरली ये मेंशन कर रखा है। तो यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है इसको अपन बोलते हैं रेडिकल, क्लियर। ये वाला जो पार्ट है इसको बोलते हैं हाइपोकोटाइल। ये वाला जो पार्ट है इसको क्या बोलते हैं, कोटिलिडोन। और ये वाला जो पार्ट है इसको अपन क्या बोलेंगे, प्लूम्यूल। अब देखिएगा इसके अंदर क्या ऑप्शन है, देखो क्योंकि एनसीईआरटी में क्लियरली दे रखा है, तो इसमें अपने को बस मैच करना है कि इसके अंदर अगर अपने को अच्छे से याद है तो इसमें अपने को मैच ही करना होता है। रेडिकल है, हाइपोकोटाइल है, कोटिलिडोन है, प्लूम्यूल है, तो अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा, आपके फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट। अब आपको अदर ऑप्शन देखने ही नहीं है, टाइम बचाना है अपने को, क्योंकि एनसीईआरटी में क्लियरली दे रखा है, तो अपने को अच्छे से इसको याद रखना है, ठीक है। Next, which of the sequence is correct for monocot embryogenesis? तो मोनोकोट एम्ब्रियोजेनेसिस मतलब जो मोनोकोट एम्ब्रियो बन रहा है उसके रेस्पेक्ट में कौन सा जो सीक्वेंस है वो राइट है। तो यहाँ पे अपन वन बाय वन करके देखते हैं और इसमें से कौन सा राइट है और कौन सा रॉन्ग है वो देखते हैं। जाइगोट है, सही बात है। जाइगोट से क्या ग्लोबुलर एम्ब्रियो बनता है? नहीं, पहले बनता है प्रो एम्ब्रियो का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। तो ये प्रो एम्ब्रियो बाद में दे रखा है, तो ये स्टेटमेंट या ये सीक्वेंस रॉन्ग हो गया। जाइगोट से क्या बना, प्रो एम्ब्रियो बना, सही बात है। ग्लोबुलर एम्ब्रियो का क्या हुआ, फॉर्मेशन हो गया, सही बात है। और मैच्योर एम्ब्रियो का क्या हो गया, फॉर्मेशन हो गया। तो ये स्टेटमेंट अपना क्या, देखो ये सीक्वेंस जो है वो सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड एनसीईआरटी में मेंशन कर रखे हैं, तो अपने को ये याद रखने अच्छे से, ठीक है। थर्ड, जाइगोट से ग्लोबुलर एम्ब्रियो बना, प्रो एम्ब्रियो बना, मैच्योर एम्ब्रियो बना, तो ये स्टेटमेंट आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा।
जाइगोट से प्रो एम्ब्रियो बना, मैच्योर एम्ब्रियो बना और ग्लोबुलर एम्ब्रियो बना, तो ये सीक्वेंस भी आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो अपना जो राइट आंसर जाएगा वो राइट आंसर कौन सा होगा, सेकंड ऑप्शन जो है वो आपके क्या रहेगा, राइट रहेगा। नेक्स्ट, अब देखो यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स हैं, एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट्स हैं। Undifferentiated sheath cells which protect the root cap known as coleorhiza. Clear है? सेकंड है, a typical dicotyledon embryo consists of an embryonal axis and two cotyledons. Third है, in grass family the scutellum situated at the center of the embryonal axis. Fourth है, the haustorial cell is a large in size compared to other suspensor cell. अब ये बेसिकली जो है बोला जा रहा है किसके बारे में, जैसे मोनोकोट एम्ब्रियो जो है उसके बारे में जो है वो आपके मेंशन किया जा रहा है, जैसे एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन भी कर रखा है। तो अगर अपन यहाँ पे देखो एक डायग्राम देखते हैं पहले, जैसे ये एक डायग्राम दे रखा है, मेज का डायग्राम अच्छे से आपको पता होना चाहिए, इस तरीके से जो है वो डायग्राम दे रखा है, ठीक है। और इस तरीके से ये एक बार डायग्राम बना देता हूं मैं, ये हो गया, और इस तरीके से ये डायग्राम दे रखा है, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट है इसको अपन बोलते हैं एंडोस्पर्म, एंडोस्पर्म। और ये होता है कौन सा, एल्यूरोन लेयर। कौन सा रहेगा, एल्यूरोन लेयर रहेगा। और ये वाला जो पार्ट है वो रहेगा स्कूटेलम, स्कूटेलम रहेगा। और ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, ये रहेगा आपके कौन सा, कोलियोटाइल, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है वो कौन सा रहेगा, प्लूम्यूल। और ये वाला जो पार्ट है वो कौन सा होगा, कोलियो, कोलियोराइजा। और ये वाला जो पार्ट है वो कौन सा है, रेडिकल। कौन सा रहेगा, रेडिकल रहेगा। क्लियर है। अब देखो यहाँ पे जो स्टेटमेंट है उसी के अकॉर्डिंग अपन जो है वो आपके, सॉरी, स्टेटमेंट जो है वो उसी के अकॉर्डिंग अपन देखते हैं। Undifferentiated seed cells which protect the root cap known as coleorhiza. तो देखो ये कोलियोराइजा है, कोलियोराइजा हो गया, ठीक है। और ये किसको प्रोटेक्ट कर रहा है, ये प्रोटेक्ट कर रहा है किसको, रेडिकल या रूट कैप भी यहीं पे क्या हो रहा है, फॉर्म हो रहा है, रूट कैप भी यहाँ पे क्या हो रहा है, फॉर्म हो रहा है, तो उसको प्रोटेक्ट करेगा।
अनडिफरेंशिएट का मीनिंग क्या हुआ, देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अनडिफरेंशिएट मतलब अभी तक कोई डिसीजन नहीं हुआ उसके अंदर। तो ये क्या करेगा कि जैसे फॉर एग्जांपल ये रूट कैप है या जो रेडिकल है उसको क्या करेगा, प्रोटेक्ट करेगा। और जब जर्मिनेशन की बात आएगी तो इसी से होते हुए जो रेडिकल है वो रेडिकल क्या करेगा, आपके बाहर आएगा, मतलब इसी को रप्चर करेगा, कोलियोराइजा को क्या करेगा, रप्चर करेगा। बट जब तक सीड का जर्मिनेशन नहीं हो रहा है तब तक इसको क्या करेगा, ये प्रोटेक्ट करेगा। तो ये अपना स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। A typical dicotyledon embryo consist of an embryonal axis and two cotyledon, सही बात है। तो एम्ब्रियोनल एक्सिस है और टू कोटिलिडोन होता है आपके डाइकोट एम्ब्रियो की। In grasses family, the scutellum situated at the central of embryonal axis. ये स्टेटमेंट जो है अपना क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि लेटरली, जैसे मैं कहता हूं फॉर एग्जांपल ये एम्ब्रियो है तो यहां से इस साइड से जो है वो आपके क्या होगा, इस साइड से इस तरीके से क्या होगा, आपके फॉर्म रहेगा इसके, इस तरीके से क्या रहेगा, इसका फॉर्मेशन हो जाएगा। तो इस स्ट्रक्चर को अपन क्या बोलेंगे, स्कूटेलम बोलेंगे। तो वो सेंट्रल से नहीं होता, वो लेटरल पोजीशन से क्या होता है, आपके अराइज होता है। तो ये स्टेटमेंट अपना क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। The haustorial cell is large in size compare to other suspensor cell, तो ये स्टेटमेंट ही अपना क्या है, राइट है। मतलब जो सस्पेंसर सेल्स होती है उसकी जो लास्ट वाली जो सेल होती है, मतलब जो बिल्कुल नीचे वाली जो सेल होती है वो साइज में क्या हो जाती है, बड़ी होती है, और कहीं ना कहीं वो न्यूट्रिशंस वगैरह क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है। तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो गया, राइट हो गया। तो अब क्या कह रहे हैं, इसके अंदर रॉन्ग स्टेटमेंट पहचानना है। तो रॉन्ग स्टेटमेंट यहाँ पे आपको एक ही दिखाई दे रहा है, इसका मतलब अपना आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ अपना फर्स्ट ऑप्शन क्या हो गया, राइट हो गया। मतलब जो थर्ड स्टेटमेंट है वो क्या हो गया, रॉन्ग है, बट इसमें फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, हाँ स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 171, इसमें कुछ ऑप्शन दे रखे हैं अपने पास में, मतलब स्टेटमेंट दे रखे हैं, वो अपन पहले पढ़ते हैं फिर अपन आंसर पे आते हैं। Seed have better adaptive strategy for dispersal in the new habitat, सही बात है। सीड के पास में क्या होती है, जैसे कोई भी सीड है वो लॉन्ग ड्यूरेशन तक जो है वो आपके जा सकता है, एनिमल्स के थ्रू जा सकता है, एयर के थ्रू जा सकता है, है ना। और वहीं पे क्या होता है, सूटेबल कंडीशन में क्या हो सकता है, डिस्पर्स मतलब होकर के जर्मिनेट भी कर सकता है। तो ये स्टेटमेंट राइट है। Pollination and fertilization are independent of water but seed dependable. तो इंडिपेंडेंट होता है, एयर के थ्रू भी होता है, इंसेक्ट के थ्रू भी होता है पॉलिनेशन, और फर्टिलाइजेशन में वाटर का कोई रोल नहीं है। तो ये स्टेटमेंट भी आपकी क्या है, राइट है, बट सीड डिपेंडेबल है। सीड का जर्मिनेशन कब होगा, जब उसको मॉइस्चर या वाटर मिलेगा, है ना, तभी आपके क्या करेगा, जर्मिनेट करेगा, अदरवाइज जर्मिनेट नहीं कर पाएगा। तो ये स्टेटमेंट भी क्या है आपके राइट है। Hard seed coat provide protection to the young embryo, ये भी सही बात है कि चारों तरफ क्या होता है, एक हार्ड कोटिंग होती है जो डेवलपिंग एम्ब्रियो को क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है। Parthenocarpic and induce by hormones, ये भी सही बात है। जैसे ऑक्सिन हार्मोन है तो वो क्या करता है, पार्थेनोजेनेसिस को क्या करता है, इंड्यूस करता है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना जो स्टेटमेंट है करेक्ट के रिस्पेक्ट में चारों के चारों स्टेटमेंट अपने क्या है, करेक्ट है। तो अपना ऑप्शन क्या जाएगा, फोर्थ नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Next, match the column first and second, ठीक है। तो यहाँ पे मैच करना है। देखो अब मैच करने के, क्योंकि ये एनसीईआरटी में सारे जो है वो कर रखे हैं मेंशन अच्छे से, तो अब अपने को यहाँ पे कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट देखना है। देखो यहाँ पे अगर अपन कहें जैसे इंटेगुमेंट की मैं डायरेक्ट बात कर रहा हूँ, इंटेगुमेंट की बात करें तो इंटेगुमेंट मतलब सीड कोट, तो यहाँ पे थर्ड थर्ड है, तो मतलब ये हो गया, मतलब इसका मतलब ये वाला और ये वाला तो होगा नहीं, है ना, क्योंकि सी में जो है इस तरीके से। अब आप देखो इसके अंदर जो ओव्यूल है, ठीक है, तो जो ओव्यूल है वो आप जानते हो फर्टिलाइजेशन के बाद जो है वो किसके अंदर कन्वर्ट हो जाता है, सीड के अंदर। तो इसके अंदर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, ये वाला जो है डी जो है, सॉरी ओव्यूल जो बी है, बी के अंदर जो है वो सेकंड जो है वो आपके ऑप्शन दे रखा है, ठीक है ना। एक बार देख लेते हैं। ए जो है फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, तो वो कोकोनट के रिस्पेक्ट में आ जाएगा आपके, ठीक है। तो ये आपके देखना, तो ए का क्या हो गया आपके, देखो कोकोनट हो गया। ओव्यूल जो है वो आपके क्या हो जाएगा, सीड के अंदर। इंटेगुमेंट जो है वो सीड कोट के अंदर। फ्लैशी फ्रूट जो है वो आपके क्या हो जाएंगे, गवावा, ऑरेंज, मैंगो। और ड्राई फ्रूट क्या हो जाएंगे आपके ये। तो ए का आपके फिफ्थ हो गया, बी का जो है वो आपके क्या हो गया, फोर्थ हो गया, और सी का जो है थर्ड हो गया, और डी का जो है वो आपके क्या हो गया, सेकंड, और ई का क्या हो गया, ड्राई फ्रूट। तो अपना आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। Next, which fruit develop without fertilization, NCERT में क्लियरली मेंशन कर रखा है। सिट्रस के अंदर जो होते हैं वो आपके सीड प्रेजेंट होते हैं, ग्रेप्स के अंदर जो है वो सीड प्रेजेंट होते हैं, मैंगो के अंदर सीड प्रेजेंट होते हैं, बट बनाना के अंदर आपके क्या होते हैं, सीड प्रेजेंट नहीं होते हैं। तो इसका आंसर क्या जाएगा, fourth number. Next, the world oldest viable seeds, NCERT के अंदर जो है वो क्लियरली मेंशन कर रखा है, ठीक है। The world oldest viable seeds, ठीक है, एक्सकेटिव फ्रॉम आर्कटिक टुंड्रा, ठीक है, विश्व के प्राचीन जीवन सक्षम बीज जिसे आर्कटिक टुंड्रा से खनित किए गए हैं निम्न है। तो एनसीईआरटी में स्टूडेंट क्लियरली मेंशन कर रखा है ल्यूपिन, और इसका लगभग मैं आपको बता दूं कितना टाइम होता है, टेन थाउजेंड ईयर तक जो है वो आपके क्या कर सकता है, इसमें पावर है जर्मिनेशन कर सकता है। मतलब ये रेस्टिंग पीरियड के अंदर या डोरमैन फेज के अंदर जो है वो पाया जा सकता है। फिनोक्सिया जो है उसका टू थाउजेंड होता है, एनसीईआरटी में मेंशन कर रखा है, बट यहाँ पे इसके रिस्पेक्ट में पूछा गया है तो अपना आंसर क्या जाएगा, third option. Next, नेक्स्ट, हाँ, इन सिट्रस, अच्छा क्वेश्चन है एनसीईआरटी में। देखो एनसीईआरटी में कई चीजें, आप इस चीज को याद रखना, एनसीईआरटी में कई चीजें डायरेक्ट नहीं होती, कई चीजें जो हिडन फॉर्म में होती है उस पैराग्राफ के अंदर छुपी हुई रहती है। तो जो भी ये पेपर बना है वो सारा एनसीईआरटी बेस्ड और एनसीईआरटी के आसपास ही बना है ये सारा, ठीक है, इस चीज को आप ध्यान रखें। A seed has 10 embryos out of embryo, ठीक है, तो यहाँ पे ये पूछा गया है कि जो सिट्रस के बीज जो होते हैं, जैसे आपके लेमन हो गया, नींबू हो गया, ठीक है ना, तो उसके अंदर 10 एम्ब्रियो है, तो 10 एम्ब्रियो तो उसमें से कितने तो नॉर्मल एम्ब्रियो होंगे और कितने जो है वो आपके क्या होंगे, अदर पार्ट से जो है वो डेवलप होंगे। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं, एक, एक पॉइंट आता है जिसका नाम है पॉली एम्ब्रियोनी, ठीक है, पॉली एम्ब्रियोनी कंडीशन है, ठीक है। तो पॉली एम्ब्रियोनी में क्या होता है मैं आपको समझा देता हूं। उसमें क्या होता है कि जो एक एम्ब्रियो होता है वो तो रियल जाइगोट के डिवीजन से बनता है, मतलब फ्यूजन ऑफ गैमीट से बनता है, और रेस्ट ऑफ एम्ब्रियो जो होते हैं वो रेस्ट ऑफ पार्ट ऑफ जो, स्ट्रक्चर है, चाहे वो न्यू सेलस हो या जो अदर पार्ट हो, उससे क्या होते हैं, फॉर्म होते हैं, वो रियल जाइगोट से नहीं बनते हैं। तो यहाँ पे 10 एम्ब्रियो है, तो एनसीईआरटी में क्लियरली दे रखा है कि अगर ऐसी पॉली एम्ब्रियोनिक कंडीशन है तो उसमें एक एम्ब्रियो तो आपके क्या रहेगा, फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो होगा, और जो 9 जो हैं वो आपके कैसे होंगे, न्यू सेलर एम्ब्रियो होंगे। कौन से होंगे, न्यू सेलर एम्ब्रियो है। तो यहाँ पे अगर अपन देखें एनसीईआरटी बेस देखें तो अपना आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन ही क्या है, राइट। ये वाले ऑप्शन क्या हो जाएंगे, रॉन्ग हो जाएंगे। तो अपना आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट आंसर जाएगा। नेक्स्ट, हाँ स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 176 एनसीईआरटी में मेंशन कर रखा है, और ये है डायग्राम किसका, कैस्टर का। किसका डायग्राम हो गया, कैस्टर का हो गया। अब क्योंकि एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है तो अपन देखते हैं यहाँ पे ए क्या है, तो ए यहाँ पे होगा सीड कोट, ठीक है। बी क्या रहेगा, बी रहेगा यहाँ पे एंडोस्पर्म, और सी क्या रहेगा, कोटिलिडोन, और डी क्या रहेगा आपके हाइपोकोटाइल। तो इसका आंसर क्या जाएगा, थर्ड नंबर। ये वाले ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएंगे, रॉन्ग, क्योंकि एनसीईआरटी में क्लियरली जो है वो मेंशन कर रखा है। तो इसका ऑप्शन क्या जाएगा, third number. Next, match the column first and second, निम्न को मिलान कीजिए, ठीक है। Epicotyl, hypocotyl, false fruit, true fruit. देखो एनसीईआरटी में ये मेंशन कर रखे हैं, ठीक है। अब एपिकोटाइल की अगर अपन बात करें तो एपी मतलब ऊपर, तो ये जो है एपिकोटाइल जो है वो एपिकोटाइल क्या होगा, above the level of cotyledon, ठीक है। हाइपो मतलब नीचे, ठीक है। हाइपो मतलब क्या होगा, below the level of cotyledon, ठीक है। फॉल्स फ्रूट, फॉल्स फ्रूट के अंदर क्या होता है, थैलेमस भी क्या करता है भाई, ओवेरी तो बनाता ही है ठीक है, बट उसके साथ में जो फ्लावर का जो अदर पार्ट है, जैसे फॉर एग्जांपल थैलेमस पार्ट है, ठीक है ना, वो थैलेमस पार्ट भी जो है वो आपके क्या करता है, फ्रूट फॉर्मेशन में क्या करता है, हेल्प करता है। जैसे एप्पल है, apple is a false fruit, उसके अंदर क्या होता है, जो थैलेमस होता है वो उसको क्या कर लेता है, चारों तरफ से कवर कर लेता है। तो थैलेमस ऑल्सो पार्टिसिपेट, सही बात है। True fruit develop from ovary. तो अब आप देखिएगा यहाँ पे एपिकोटाइल, तो एपिकोटाइल में सेकंड ऑप्शन है, तो इसका मतलब ये और ये ऑप्शन तो नहीं होंगे। अब बचे वन और फोर्थ, तो इसमें बी देखिएगा, बी किसको जा रहा है, फर्स्ट को जा रहा है, तो बी किसको जा रहा है, फर्स्ट को जा रहा है, तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके राइट हो जाएगा, मतलब जो अपना फर्स्ट है, है ना, वो राइट। अब इसमें मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि भाई ये below the level of cotyledon, ये बच्चों के थोड़ा सा क्या कंफ्यूजन रहता है कि भाई इसका मतलब क्या होता है। देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूं जैसे इस तरीके से एक सीड की, तो ये जो स्ट्रक्चर है ये तो हो गई आपके क्या, कोटिलिडोन, ठीक है, और ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, इस वाले पार्ट को अपन क्या बोलते हैं, हाइपोकोटाइल, जो आगे चल करके मर्ज होता है किसके अंदर, रेडिकल के अंदर और रूट कैप के अंदर क्या हो जाता है, मर्ज हो जाता है। और ये वाला जो पार्ट होता है इसको क्या बोलते हैं, एपिकोटाइल। क्या बोलेंगे, एपिकोटाइल बोलेंगे। क्या बोलेंगे भाई, एपिकोटाइल। और ये आगे चल करके मर्ज हो जाता है किसके अंदर, प्लूम्यूल के अंदर क्या हो जाता है, मर्ज हो जाता है। तो यहां से इसका मीनिंग ये है कि भाई ये जो एक्सिस है, जैसे एम्ब्रियोनल एक्सिस है, इस एम्ब्रियोनल एक्सिस में जो कोटिलिडोन जहां पे कांटेक्ट में आ रहे हैं, देखो ये इस कोटिलिडोन के कांटेक्ट के ऊपर वाला जो पार्ट है वो तो क्या हो जाएगा, एपिकोटाइल हो जाएगा, above the level of cotyledon. और इस कांटेक्ट के जस्ट नीचे वाला जो पार्ट है वो आपके क्या हो जाएगा, हाइपोकोटाइल हो जाएगा। तो अपना आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट आंसर जाएगा। ओके, आई बात समझे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। Next, earthworm, leech, sponge, tapeworm, cockroach, how many organism regarding bisexual. इनमें से कितने बाइसेक्सुअल है एनसीईआरटी के अंदर दे रखा है, और उसमें ये क्लियर कट दे रखा है कि जो अर्थवॉर्म है वो बाइसेक्सुअल है, लीच बाइसेक्सुअल है, स्पॉन्ज बाइसेक्सुअल है, टैपवॉर्म बाइसेक्सुअल है, बट जो कॉकरोच है वो बाइसेक्सुअल नहीं है, वो यूनिसेक्सुअल है। तो इसका आंसर वन टू थ्री फोर। तो फोर जहां पे अपने को दिखाई दे रहा है, इसका मतलब यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है वो आपके क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Clear. Next, eight nucleated and seven celled embryo sac stage.
Endosperm is 3N structure. The post fertilization event can seen. The pro-embryo, globular, heart-shaped embryo and mature embryo can seen. How many statement regarding angiosperm? चारों के चारों स्टेटमेंट ही एंजियोस्पर्म से रिलेटेड है, तो फोर्थ ऑप्शन अपना क्या रहेगा, राइट रहेगा। अब देखो पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट की अगर अपन बात करें तो इसमें चार फेजेस होती है। एक तो होता है development of embryo, development of second जो होता है वो एंडोस्पर्म, और फिर थर्ड क्या होता है मैचुरेशन ऑफ सीड, और फोर्थ क्या होता है मैचुरेशन ऑफ फ्रूट। तो इसको अपन क्या बोलते हैं, पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट बोलते हैं। तो अपना ऑप्शन क्या जाएगा, फोर्थ नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। क्लियर है। Next, how many adaptation regarding insect pollination. देखो इंसेक्ट पॉलिनेशन या कीट परागण से संबंधित कितनी अनुकूलनताएं यहाँ पे अपने को स्टेटमेंट में दिखाई दे रही है, ठीक है। Flower are large, colourful, fragrant and rich in nectar. Flower are clustered into inflorescence when flowers small in size. Flowers secrete foul odour to attract the animals. More than one option is correct. देखो ये एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि जो इंसेक्ट पॉलिनेशन होता है उसमें इंसेक्ट्स जो होते हैं जब वो फ्लावर की तरफ आ रहे हैं तो उनको फ्लावर को लार्ज होना पड़ सकता है, कलरफुल होना पड़ सकता है, फ्रेग्रेंट प्रोड्यूस होने मतलब कर सकते हैं वो, और नेक्टर तो उनके अंदर मोस्टली होना ही चाहिए, तभी वो क्या होंगे ऑल ओवर जो है वो फ्लावर की तरफ क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे। तो ये स्टेटमेंट क्या होगा, राइट हो जाएगा। Flower are clustered into inflorescence when flower small in size. अगर फ्लावर स्मॉल साइज के हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये स्मॉल साइज के आपके क्या हो गए, फ्लावर हो गए, तो इनको किस फॉर्म में होना पड़ेगा, क्लस्टर फॉर्म में होना पड़ेगा। तो क्लस्टर फॉर्म में होने से जैसे ये फ्लावर की तरफ आएंगे तो यहाँ पे पोलन ग्रेन क्या हो जाएंगे, इन पे क्या हो जाएंगे, ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। तो ये स्टेटमेंट भी आपके क्या हो जाएगा, ये स्टेटमेंट भी क्या होगा आपके, राइट हो जाएगा। Flower secrete foul odour to attract the animals, तो ये भी बात है। जैसे अपन ने बात की थी अमोर्फोफेलस की, तो अमोर्फोफेलस जो होता है वो एक बैड स्मेल क्या करता है आपके, प्रोड्यूस करता है, जो उन इंसेक्ट को अपनी तरफ क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं फॉर the pollination, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। और ये अब तीनों स्टेटमेंट है तो मोर देन ऑप्शन आपके क्या हो जाएंगे, राइट। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका जो ऑप्शन है वो आपके क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन आपके क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो स्टूडेंट, अब अपन ने 111 से लेकर के 180 तक, 111 से लेके 180 क्वेश्चन तक जो है वो सारे सोल्व कर लिए हैं वन बाय वन करके, कॉन्सेप्ट बेस्ड, एनसीईआरटी बेस्ड। एनसीईआरटी के अंदर जो डायग्राम दे रखे हैं वो अपन ने अच्छे से यहाँ पे क्या किए हैं, क्लियर किए हैं। और अपना जो सॉल्यूशन है उसका ये होना चाहिए कि इन फ्यूचर में अपने कोई भी क्वेश्चन जो है वो रॉन्ग ना हो। उम्मीद है आपको जो है वो अच्छे से समझ में आया होगा। ओके, पढ़ते रहिए, Best ऑफ लक।